हलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल NCRT टूटोयल के उपर और यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास 10 के हिस्ट्री के चैप्टर नंबर 1 को जिसका नाम है The Rise of Nationalism in Europe तो यह जो चैप्टर है ना, इस चैप्टर को हम लोग पढ़ने वाले हैं NCRT बुक की मदद से और यहाँ पर line by line explanation के साथ हम पढ़ेंगे और साथ में जितने भी important questions होंगे जो कि previous year में पूछे गए हैं या फिर ऐसे भी important है वो मैं आपको साथ में बताता चलूँगा तो यहाँ पर यह जो हम लोग चैप्टर पढ़ने वाले हैं यह हम पढ़ेंगे NCRT बुक की मदद से और साथ में यहाँ पर जो हम किताब यूज करेंगे वो है नया किताब new session का यानि 2023-24 session का बुक हम लोग use करेंगे ठीक है तो यानि कि नए syllabus के अधार पर है नए session के अधार पर है अब जब यह chapter आपका खतम हो जाए यह video आप देख लें तो यह वाला video भी आप देख लिजेगा क्योंकि इस video में हम लोग तो NCRT book से line by line पढ़ रहे हैं लेकिन यह जो video में बनाऊंगा इसमें हम लोग notes की मदद से slides की मदद से पूरा chapter complete करेंगे अच्छे तरीके से complete करेंगे तो यह video भी आप पूरा देख लिजेगा आपके लिए काफी helpful रहेगा तो आए हम शुरुआत करते हैं अपना chapter, chapter का नाम क्या है The Rise of Nationalism in Europe यानि कि Europe में राष्टरवाद का उदै यह इस chapter का नाम है यानि कि Europe में nationalism की भावना कैसे आई राष्टरवाद कैसे आया कैसे वो फैला, बहुत सारी चीज़े हमें यहाँ पर पढ़नी है अब सबसे पहले तो आपको short में यहाँ पर समझना है कि यहाँ पर nationalism का बात हो रहा है nationalism होता क्या है और यह nationalism का rise का क्या मतलब है देखें, nationalism का simple मतलब, छोटा सा मतलब अगर आप समझने की कोशिश करें जो feeling आपके अंदर अपने देश की प्रती है जैसे इंडिया, इंडिया मेरा देश है इंडिया के लिए मैं बलीदान दे सकता हूँ बहुत सारे लोग आर्मी में जाना चाहते हैं पुलिस में जाना चाहते हैं सरकारी नौकरी करके लोगों की सेवा करना चाहते हैं तो ये जो भावना होती है कि भाई मैं देश के लिए कुछ करूँगा देश मेरा है, देश से में प्रेम करता हूँ इस प्रकार की जो भावना होती है न यह हमारा एक प्रकार का राश्रवाद का भावना है नेशनलिज्म की भावना है अब बुलेगा सर कि यहाँ पर यह नेशनलिज्म का भावना जो है नेशनलिज्म के राइस की बात क्यों हो रही है यहाँ पर तो इसका कारण यह है कि एक समय तक दुनिया में कहीं भी देश न तो उस प्रकार की चीज़े पहले नहीं होती थी. राजा जितना कब्जा कर लिया वो उसका देश हो गया. लेकिन वैसी स्थिती से निकल कर हम लोग कहां पहुँच गए एक देश वाली स्थिती में पहुँच गए नेशन इस्टेट की स्थिती में पहुँच गए नेशन इस्टेट बनने लगे अब नेशन इस्टेट क्या होता है ये भी समझना जरूरी है आगे हम लोग समझेंगे इसलिए यहाँ पर कहा जाता है कि nationalism के rise की बात हो रही है यानि जो राश्ट्रवाद है उसका उदय कैसे हुआ, rise कैसे हुआ, ये चीज हमें समझना है, पढ़ना है पहले क्या स्थिति आप समझ गए, उसके बाद किस स्थिति में हम पहुँच गए, ये भी आप समझ गए अब यहाँ पर जब ये chapter आप खुलिएगा, तो ये काफी बड़ी सी तस्वीर आपको देखने को मिलेगी जिसमें की लोग आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं तो ये जो स्रिंखला है, ये किन लोगों की है? कौन से लोग हैं जो की इस लाइद में लगे हुए हैं? तो यहाँ पर जो ये painting बनाई गई थी, ये तस्वीर बनाई गई थी ये तस्वीर बनाई गए थी 1848 में French artist के दवारा जिनका नाम था Frederick Sorju Frederick Sorju ने 1848 में चार तस्वीरों की चार painting की एक सिरीज बनाई थी, श्रिंकला बनाई थी जिसमें की ये पहला page है, पहला photo है, ठीक है अब यहाँ पर इन्हों ने ये क्यों बनाया था? तो यहाँ पर इसले बनाया था कि जिस समय ये तस्वीर बनाएगे थी, पेंटिंग बनाएगे थी, उस समय पूरे यूरोप में नेशनलिज्म की भावना बहुत उपर थी, हर आदमी, हर व्यक्ति नेशनलिज्म से भरा अपना वो नेशन श्टेट बनाना चाहता था मतलब कि उस समय में 1848 में जर्मनी नाम का कोई देश नहीं था वहाँ पर छोटे-छोटे इलाके थे जहाँ पर छोटे-छोटे राजाशाशन करते थे तो जर्मन भासा बोलने वाले लोग एक जर्मनी देश बनाना चाहते थे इसी प्रकार से इटली देश नहीं था इटली देश बनाना चाहते थे लोग तो सभी ग्रूप के लोग क्या करते थे अपना देश बनाने की बात कर रहे थे उसी प्रकार से यहाँ पर फ्रेडरिक्स और यू भी एक ऐसी दुनिया दिखा रहे हैं, एक ऐसी दुनिया की तस्वीर बना रहे हैं, एक ऐसी अपने सपनों की संसार दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, जहाँ पर कि दुनिया के सभी देश, दुनिया नहीं, अमेरिका और यू प्रोप के लोग जो हैं वो इस प्रकार से एक पंग्ती में आगे बढ़ रहे हैं और धीरे धीरे क्या कर रहे हैं देश बन रहे हैं नीशन इस्टेट बन रहे हैं अब यहाँ पर इस तस्वीर में कुछ चीज़े गौर करने वाली हैं गौर करने वाली क्या है कि यहाँ पर द से पहले ही nation state बन चुके थे और इसके पीछे जो देश हैं सारे देश ये देश nation state बनने वाले हैं और यहीं पर Frederick Sawryu ने तुरंत अपना देश यानि की France देश को दिखाया है कि देखे France देश है ना तुरंत अब बनने वाला 1848 आ गया है ना अब एकदम nation state बन जाएगा ऐसा उसके पीछे हैं Germany उसके पीछे पॉलेंड हंगरी या फिर लॉंबारी और भी अलग-लग इलाकों के लोग आगे बढ़ रहे हैं मतलब क्या ये सभी देश जो है ये सभी लोग जो है वो क्या करने वाले हैं अपने देश को nation state बनाने वाले हैं और इस तस्विर में और भी संत हैं वो उपर से देख रहे हैं आशिरवात दे रहे हैं परियां भी देख रही हैं मतलब क्या मतलब की देवता गन भी यानि की आस्मान से संत या फिर परियां या फिर क्राइस्ट भी यही चाहते हैं कि दुनिया में क्या हो दुनिया में nation state बने सभी लोग इसी प्रकार से आगे बढ़े हैं, ये पूरे तस्वीर का सार था, ये तस्वीर क्या कहना चाहता है, क्या कह रहा है, ये मैंने आपको शॉट में समझा दिया, अब आएए हम लोग क्या करते हैं, NCRT बुक को जरा सा पढ़ लेते हैं, लाइन वैलाइन देख लेते हैं, वही सारी बाते लि democratic and social republics as he caught them, यहाँ पर क्या कहता है, साफ कहता है, कि देखे 1848 में, फ्रेडरिक सौर्यू, जो की एक फ्रेंच आर्टिस्ट हैं, उन्होंने चार पेंटिंग की एक स्रिंखला बनाई, जिसमें उन्होंने एक ऐसी दुनिया दिखाने की कोशिश की, अपने सपनों का संसार द बोट देती है और सरकार बनाती है, रिपब्लिक का मतलब क्या मतलब की देश का जो सर्वोच पद होगा, उस पर एक आम आदवी बैठ सकता है, जैसे कि इंडिया, इंडिया में रश्ट पती पद पर कौन बैठता है, कोई भी चुनाव लड़कर जाकर जीत कर बैठ सकता है तो ये आपको इन्होंने दिखाया कि देखो मेरा सपना ऐसा है कि ऐसी दुनिया हो जहाँ पर सभी देशों में डेमोक्रेसी हो, सभी देश रिपब्लिक हो, सारी अरिस्टोक्रेसी, और्टोक्रेसी सब खतम कर दिया जाए, राजा-फाजा हटा के फेंक दिया जाए, ऐसी दुनिया इन्होंने एक प्रकार से दिखाने को कोशिश की। के पास से गुजर रहे हैं, तो Statue of Liberty को नमन कर रहे हैं। ठीक है? अब यहाँ पर कहता है कि आपने फ्रेंच रिवोलुशन पढ़ा है, फ्रेंच रिवोलुशन में आपको पता होगा कि वहाँ पर जो फ्रेंच रिवोलुशनरी थे, वो लोगों में भावनाओं को पढ़ाने के लिए लिबर्टी को फीमिल फिगर की रूप में दिखाते थे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, Statue of Liberty है, वो क्या शो करती है? लिवर्टी की फिलिंग को शो करती है, ठीक है? तो यहाँ पर कहता है कि यहाँ पर आप अगर Statue of Liberty को देखें, तो यहाँ पर आपको क्या दिखेगा? टार्च ओफ इनलाइटनमेंट यहाँ पर एक हाथ में, और दूसरे हाथ में क्या मिलेगा? राइट ओफ चार्टर ओफ राइट ओफ मिन, यानि कि लोगों के अधिकार जो कि French Revolution से आया था, वो चीज़ यहाँ पर Statue of Liberty के हाथों में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है? अब यहाँ पर कहता है कि अब यहाँ पर कहता है कि बिल्डिंग के टुकडे मिलेंगे कौन सी बिल्डिंग भाई? एबसोलिटिश्ट इंस्टिशन के बिल्डिंग के टूटे हुए टुकडे मिलेंगे जिनको की जमिंदोस कर दिया गया है, गिरा दिया गया है तो सबसे पहले समझे कि भाईया ये absolutist क्या होता है, absolutist क्या चीज है, तो यहाँ पर होता है कि absolutist का मतलब होता है, a government of a system of rule that has no restraint on power exercised, in history the term refers to a form of monarchical government that was centralized, militarized and repressive. यानि absolutist government का simple मतलब यही होता है, कि एक ऐसी सरकार जिसके power के ऊपर किसी का control नहीं है, सरकार जैसे चाहे वैसे काम कर सकती है, जैसे कि हो सकता है किसी राजा का शाशन, कि राजा जिसको पसंद करेगा उसको इनाम दिया जाएगा, राजा को जो पसंद नहीं आया उसको फासी दे दिया गया, तो इस प्रकार से जब सत्ता चलती है, इस प्रकार से जब सरकार चलती है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, absolutist government कहते हैं, ठीक है, मतलब कि वो अपनी मर्जी की मालिक है, ताना, शाह, हिंदी में, जिसको कि हम लोग simply कह सकते हैं, कि जो मन कर रहा है, वो कर र एक ऐसे समाज की कलपना करना, जो कि इतना अच्छा है, कि वो reality में हो ही नहीं सकता है, जैसे उदाहरण के लिए, मैं simple उदाहरण देता हूँ, जिससे कि आप समझ जाएं, जैसे मैं ऐसे दुनिया की कलपना करता हूँ, जिसमें कि सभी लोग क्या हो जाएं, अरब पती हो हर आदमी के पास फरारी कार हो, हर आदमी के पास बड़ा सा बंगला हो, हर आदमी के पास आइफोन हो, हर आदमी के पास सोने की चेन हो मोटी मोटी, क्या ये हो सकता है, नहीं हो सकता है, दुनिया में हर आदमी, हर एक आदमी के पास ये सभी चीज़े नहीं हो सकती है, possible नह मैंने आपको समझाने के लिए यूटोपियन विजन का उदारण क्या होगा कि भाई पूरी दुनिया में एक क्वालिटी हो सभी लोग बराबर हो कोई अमीर गरीब नहीं हो सब के बराबर सब के पास बराबर का पैसा हो यह बहुत अच्छा एक सोंच है दुनिया के लिए ले कि जो सभी लोग हैं वो अलग-लग देशों के रूप में बटे हुए हैं अलग-लग देशों के रूप में समू में हैं identified through their flags, सभी लोग जो हैं, वो अपने अपने देशों के जंडे थामी हुए हैं, जिनको कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत सारे जंडे हैं यहाँ पर, Leading the procession way past the Statue of Liberty are the United States and Switzerland, which by the time were already nation states, जो कि मैंने कहा, कि जिस समय यहाँ पर अगर आप देखें, जो chain बनी हुई है, उसमें Statue of Liberty से आगे कौन है, Statue of Liberty से आगे हैं, USA, United States of America के लोग, और Switzerland के लोग, क्यों? क्योंकि यह दोनों देश, 1848 से पहले ही nation state बन चुके थे, लेकिन बाकी सभी देश क्या हैं, बनने वाले हैं, अभी नहीं बनने है national state, और यहाँ पर यह जो सौरियू है, यह एक तस्वीर बनाते हैं, इस तस्वीर में दिखाते हैं, कि यहाँ पर United States और Switzerland के पीछे, आपको France है, जो की अभी अभी इस Statue के पास पहुँचा है, इस Statue of Liberty के बिल्कुल बगल में है, यहाँ पर देखे, यहाँ पर आपको है, France, France है यहीं पर है, मतलब क्या, यह क्या दिखाना चाहते हैं, फ्रेडिक्स और यू, दिखाना चाहते हैं, कि भाईया देखो 1848 आ चुका है, और France में revolution हो रहा है, और France अब नेसन इस्टेट तुरंत बनेगा, एकदम अभी बनेगा, एक दो साल में बन जाएगा, यह चीज यहाँ पर यह दिखाना चाहते हैं, ठीक है, अब यहाँ पर देखें, तो आगे कहता है, कि sea is followed by the people of Germany, bearing the red, black, red and gold flag, जर्मनी के लोग फ्रांस के पीछे हैं, और उसके साथ ही अगर हम देखें, तो आगे और भी देश हैं, जो कि उनके पीछे चल रहे हैं, जैसे कि Austria, Kingdom of Two Silices, Lombardi, Poland, England, Ireland, Hungary, Russia, सभी देश पीछे पीछे चल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर एक और चीज़ बताया गया है, कि देखें, जर्मनी की जो जंडा है, जर्मनी का जंडा, और जो जर्मनी के लोग हैं, जिस समय यह यहाँ पर तस्वीर बनाई गई है 1848 में, उस समय जर्मनी नाम का कोई देश ही नहीं था, उस समय कई सारे छोटे छोटे राज्य थे, जैसे प्रसा एक राज्य था, इसके अलावा और भी कई सारे छोटे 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 राज्य थे, जो कि अपने अपने इलाके पर साशन करते थे, तो फिर यहाँ पर यह जर्मनी देश का जंडा क्यों लेकर लोग घूम रहे हैं। क्योंकि उस समय में 1848 में जर्मनी भासा बोलने वाले लोगों के बीच में ये भावना थी कि हमारा एक पूरा नेशन इस्टेट होना चाहिए, देश होना चाहिए, उसी भावना को यहाँ पर दिखाने के लिए फ्रेडिक सौर्यू ने इस पेंटिंग में जर्मनी देश का जंडा यूज किया है। आगे वही बाते लिखी गई हैं जो कि मैंने आपको बता दिया कि उपर से जो क्राइस्ट हैं, संत हैं, एंजल हैं, वो इस पूरे सिन को देख रहे हैं और एक प्रकार से उसको क्या कर रहे हैं, आसिरवात दे रहे हैं, यह सारी चीज़े तो हमने समझ ली समझा दी, अब यहां पर यही चीज़ कहता है, मेन मुद्दा क्या आया, अब आया है कि इस चेप्टर में हमें पढ़ना क्या है, इस चेप्टर में कहा जाता है कि इस चेप्टर विल डिल विथ मैनी ओफ इस इसूज विजुलाइज़ड बाई सौर्यू इन फिगर बन, जो टॉपिक्स हम क्या आसर पड़ा, नेशन इस्टेट अलगलग कैसे बने, जर्मनी का, इटली का, ब्रिटेन का फॉर्मेशन कैसे हुआ, यह सारी चीज़े हम यहां पर पढ़ने वाले हैं, ठीक है, अब यहां पर हमको तीन कंसेप्ट, तीन टॉपिक, तीन वर्ड समझने हैं, तीन वर्ड को अच्छे से अगर आप समझ गया न, तो इस चैप्टर में बहुत सारे टर्म्स आपके लिए आसान हो जाएंगे, सबसे पहले समझेए कि भाईया, इस्टेट क्या होता है, वाट इस्टेट, इस्टेट मतलब राजी होता है, सिंपल, इस्टेट का सिंपल मतलब है, कि कही पर किसी एक छेतर में कहीं कोई सरकार चल रही है, जिसके पास political power है, sovereignty है, वो अपने इलाके को कंट्रोल करती है, वहां के सारे decision लेती है, और उसके उपर कोई दूसरा परभाव नहीं डाल रहा है, तो वो एक स्टेट हो जाएगा, जैसे इंडिया एक स्टेट है, जी हैं इ वो क्या था, उसका स्टेट था, राज्य था, स्टेट क्या हुआ, स्टेट जमीन से जुड़ा हुआ टर्म है, कि आप अगर आज अपने पूरे शहर पर कबजा कर लें, और सहर का सारा decision आप लें, वहां पर एक आर्मी बना लें, ओफिस बना लें, कौन क्या करेगा, क्या नियम कारून होंगे, वो आप तै करें, तो वो भी एक इस्टेट हो जाएगा, आपका इस्टेट हो जाएगा, इस्टेट जो होता है, वो जमीन से जुड़ा हुआ टर्म है, इलाके से जुड़ा हुआ टर्म है, जहां पर एक सरकार होती है, जिसके पास political control होता है, sovereignty होती है यानि कि वो अपने decision कुछ से ले सकता है, यह simple है, इस्टेट का definition, इसके बाद आता है term nation, नेशन क्या होता है भाई, नेशन है लोगों से जुड़ा हुआ, जैसे किसी खास इलाके में, जो लोग है, उनके बीच में यह भावना है, भायचारे की भावना है, shared history, यानि कि हम सभी एक लोग हैं, एक जैसे लोग हैं, तो यह जो भावना होती है लोगों में, इससे लोगों के बीच जो एकता बनती है, वो एक प्रकार से नेशन बनता है, उसी से नेशन बनता है, जैसे उदारण के लिए, इंडिया जो था, इंडिया में आज के 500 साल पहले क्या होते थे states होते थे, state होते थे, राज्य होते थे, क्यों भाई, क्योंकि राजा लोग अपने अपने इलाके पर शाशन करते थे, तो क्या होता था, state होता था, लेकिन आज के 100 साल पहले, इंडिया के उपर अंग्रेजो का शाशन था, अंग्रेजो का शाशन था, तो उस समय क्या एक कैसे नेशन था क्योंकि इंडिया के जो लोग थे उनके बीच common identity, shared history, shared culture, shared identity था कि हम सभी एक हैं, हम सभी का इतिहास एक हैं, हम सभी का दुश्मन एक हैं, हमें आजाद होना है, एक देश बनाना है, इस प्रकार की भावना लोगों के मन में थी, लोग एक होना चाहते थे, आपका बनता है नेशन, नेशन और स्टेट में ये फर्क है कि नेशन जो होता है, वो लोगों से जुड़ा हुआ टर्म है, आम लोगों से जुड़ा हुआ टर्म है, और स्टेट आपका जमीन से जुड़ा हुआ टर्म है, इलाके से जुड़ा हुआ टर्म है, समझ गया, ठ जाशक जो है, इन सब के बीच में common identity है, shared history है, shared culture है, common मतलब पूरा culture है, और साथ में वहाँ पर लोगों के पास sovereignty भी है, अपना decision खुद से लेने की आजादी भी है, उनको किसी से पूछना नहीं है, उनको कोई control नहीं कर रहा है, तो वो क्या बनता है, nation state बनता है, जैसे आज क इंडिया क्या है, nation state है, जी हाँ है, आज के 100 साल पहले जब अंग्रेजों का शाशन था, तब इंडिया nation state था, नहीं था, क्यों नहीं था, क्योंकि उस समय हमारे पास sovereignty नहीं थी, हम सिर्फ nation के रूप में थे, लेकिन आज हमारे पास sovereignty भी है, इंडिया के लोग अपने decision समझ गए, तो nation state क्या होता है, समझ गए, कि जहां पर लोगों के पास shared history, common culture, common identity हो, और साथ में sovereignty हो, जैसे जर्मनी क्या हुआ, जर्मनी nation state है, क्यों है भाई, क्योंकि जर्मनी के सभी लोग खुद को एक मानते हैं, एक रूप में देखते हैं, और खुद को जर्मन देश का निवाशी मानते हैं, तो यह क्या हो गया, एक common identity हो गया, common history हो गया, उन लोगों का एक history है, एक shared culture है, तो इस वज़ए से जर्मनी क्या है, नेशन इस्टेट है, यह तीन टर्म समझ गया, अब इसके बाद यहां पर आगे कुछ बाते हैं, छोटी मोटी बाते हैं, जो कि मैं ऐसे ही आपको समझा जता हूँ, वैसे nation की बारे में और समझना चाहते हैं, तो यह topic पर सकते हैं, अन्स्टेटन का, what is a nation, इसमें यही सारे बाते मिलेंगे, जो कि मैंने आपको समझाया, ठीक, अब यहां पर यही कहता है कि 19th century के दरान, जो आपका nationalism था, वो एक बहुत strong feeling और nationalism की वजह से पूरे Europe का politics change हो गया, पूरे Europe के नक्षे देशों के change हो गया, लोगों के सोचने का तरीका change हो गया, सब चीज change हो गया, और साथ में यहां पर पूरे Europe में आपको nation state बन गए, राजा का शाषन जो था वो खतम हो गया, बहुत सारे nation state बन गए ठीक है, और इन जगहों पर फैलने लगे ठीक है अब यहाँ पर वही बाते हैं जो कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर common history, common identity, common culture यह सारी चीज़े हैं तो आए हम शुरू करते हैं अब आगे हमारा पहला topic इस chapter का जो की है the french revolution and the idea of nation तो यहाँ पर यह topic हम क्यों पढ़ रहे हैं यह topic इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि जो nationalism का भावना है, nationalism की जो feeling है वो सबसे पहले आपको देखने को मिली french revolution के दौरान यानि कि french revolution से ही हम कह सकते हैं कि जो यह feeling था nationalism का feeling, nation state बनाने का feeling यह बहुत ही strong होगया, बहुत फैला इसलिए यहाँ पर हम लोग french revolution से सुरू करेंगे, वहाँ से कैसे nationalism में develop हुआ यह देखेंगे और उसके बाद अगले topic में हम समझेंगे कि nationalism का भावना France से बाहर निकल कर पूरे Europe में कैसे फैला तो यहाँ पर इस topic को जब हम सुरू करते हैं, तो पहले paragraph में ही एक important questions आपके सामने आ जाता है तो यहाँ पर पहला statement देता है यह जो statement है, यह एक तरीके से बहुत सही है कि भाई देखो 1789 में जो French Revolution हुआ था जिसके बारे में आप पिछले class में, class 9 में पढ़ चुके हैं वह वो एक प्रकार से nationalism का first clear expression था यानि खुल कर लोगों की भावनाएं सामने आई थी कि हमें क्या चाहिए एक nation state बनाना है nationalism हमारे अंदर feeling है तो यही statement आपको देगा और साथ में क्या बोल देगा? बोल देगा examine examine this statement इस प्रकार से आपको question पूस देगा आपको explain करना है कि कैसे ये बात कैसे सही है तो इसके लिए आप जो है French Revolution का सहरा लिए सकते हैं जो कि पिछले साल पढ़ा है और उसके साथ ही मैं एक चीज़ बता दू कि इस chapter के उपर या फिर हर chapter के उपर important questions का अलग से मैं video करूँगा उसमें ये इस सारे question के answer आपको line by line बता दिये जाएंगे यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा NCRD पर focus कर रहे हैं तो इस पर ध्यान देते हैं ठीक है? अपको जैसे पता होगा आपने class 9 में French Revolution पढ़ा है कि 1789 तक France जो था वो एक full-fledged territorial state था territorial state का मतलब क्या? जो कि मैंने आपको state का definition बताया है कि एक राज्य territorial state का मतलब? मतलब कि राजा का control है जहां तक उसका शाषन वो उसका राज्य यह आपको territorial state का simple definition हो गया, ठीक है? अब यहां पर absolute monarch था मतलब कि राजा के उपर किसी का कोई control नहीं था अपनी मर्जी से वो जैसे चाहे वो वैसे साषन कर सकता था लेकिन जब 1789 में आपका French Revolution हुआ तो उसकी वज़ा से France में political और constitutional changes आए उसकी वज़ा से क्या हुआ? उसकी वज़ा से जो sovereignty थी sovereignty मतलब क्या? decision लेने का power जो था वो राजा के पास खतम हो गया और आम जनता के पास चला गया आम जनता ने election करके अपना एक सरकार बनाया जिसके पास क्या हो गया? जिसके पास power आ गया कि भाई France में क्या होगा? क्या नहीं होगा? सरकार कैसे चलेगी? सब चीज़ कौन लेने लगे? आम जनता लोग decision लेने लगे ठीक है? The revolution proclaimed that it was the people who would henceforth constitute the nation and shape its destiny यानि कि जो यहाँ पर French revolution हुआ उससे ये तै हो गया कि अब यहाँ पर France का क्या भविश्य होगा? क्या उसका एक प्रकार से नियती होगी? मतलब किस्मत क्या होगा? वो अब France की जनता तै करेगी, France के लोग तै करेंगे ठीक है? अब यहाँ पर आगे बढ़ें तो आगे यहाँ पर कहता है कि अब मैंने जब चैप्टर शुरू किया था, वहाँ पर निशन इस्टेट का कंसेप्ट मैंने क्या बोला था? कि भाई, कलेक्टिव आइडनिटी होना चाहिए, कॉमन सेर्ड हिस्ट्री होना चाहिए, सेर्ड कल्चर होना चाहिए तो उसमें, यहाँ पर फ्रांस में लोगों के बीच में कलेक्टिव आइडनिटी क्रियेट करने के लिए, एक्ता की भावना जगाने के लिए, लोगों में एक्ता की भाव को बढ़ाने के लिए, जो फ्रेंच रिवॉलूशनरी थे, उन्होंने कई सारे स्टेप्स उठाए ताकि लोगों को लगे कि यार सभी फ्रांस के सभी लोग बराबर हैं, सभी लोग भाई हैं, सभी लोग एक जैसे हैं, इस प्रकार की भावना को जगाने के लिए, तो यहाँ पर यही कोश्चन पूछा जाता है, कि what were the steps taken by French revolutionaries to create a sense of collective identity among the French people? यह बहुत ही common question है, कई बार पी जो की steps उठाया गया, वो था कि ला पैतरी और ले सितोयन का idea लाया गया, France में, मतलब क्या? मतलब ला पैतरी मतलब की भाई जो हमारा France है न, वो हमारा fatherland है, मतलब जैसे हमारे भारत हमारी मा है, वैसे यहाँ पर concept लाया गया, इसके साथ ही ले सितोयन का concept लाया गया, यानि aristocracy, कोई presentry, इस प्रकार का कुछ नहीं है, सब लोग क्या है, बरावर हैं अब यहाँ पर इस concept के जरीए, यह घोशित करने की कोशिश की गई कि यहाँ पर France में एक united community है, मतलब सभी लोग बरावर हैं, France के सभी लोग एक community का हिस्सा है और इसके साथ साथ सभी लोगों को equal rights मिल रहा है और rights की guarantee कहां से हो रही है, constitution से हो रही है यह पहला point हो गया, इसके बाद दूसरा point है, दूसरा point है दूसरा step क्या उठाये गया था, वो था कि एक नया French flag लाया गया France का एक नया जंडा तयार किया गया पुराने राजा के समय जो जंडे इस्तवाल होते थे, उनको हटा दिया गया खतम कर दिया गया, और ये जंडा था tri-color तीन रंगों से बना हुआ जंडा था France का अब यहाँ पर आगे इसके बाद third step क्या है, third point state general का election हुआ, जो ये election कैसे हुआ था, आप class 9 में पढ़ चुके हैं कि election का पुरा process क्या था, यहाँ पर active citizen सुने गए, active citizen के बाद फिर यहाँ पर members सुने गए, parliament के, national assembly के और इस state general का नाम बदल कर क्या कर दिया गया, national assembly कर दिया गया इसके बाद four point क्या है, new heims were composed, oats taken, marshal commensmerated, all in the name of the nation यानि कि नए नए गीत बनाए गए, नए नए कसमे खिलाएगे लोगों को, साथ में पूराने जितने भी शहीद लोगों थे को याद किया गया, कि देखो सभी लोग जो सहीद हुए हैं, वो देश के लिए सहीद हुए हैं, तुम देश के नाम पर कसम खाओ कि तुम देश की रक्षा करोगे, देश के लिए प्राम दोगे, इस प्रकार की चीज़े, इसके बाद अगला point यहाँ पर है, centralized administrative system लाया गया मतलब की जैसे फ्रांस में अलग-लग इलाके में अलग-लग चीज़े नियम कानून चलते थे, नहीं, अब पूरे देश के लिए एक नियम कानून, एक सासन वबस्था, एक पूरा system लाया गया, जिससे क्या होगा, देश में सभी लोगों के लिए, सभी नागरिकों के लिए सभी क्लास के नागरिकों के लिए, सभी इलाकों में सेम कानून होंगे, और सेम कानून के तहट सभी लोगों को ट्राई किया जाएगा, मतलब सजा दिया जाएगा, या फिर उन पर सेम कानून लागू होंगे, ठीक है? इसके बाद अगला पॉइंट है कि इंटर्नल कस्टम ड्यूटीज और ड्यूज जो थे एबॉलिश कर दिये गए और साथ में देश में यूनिफॉर्म सिस्टम ओफ वेट एंड मेजर को एबडॉप्ट किया गया, मतलब कि भाई जैसे होता है न कि जैसे इंडिया में कई स अरे राज्य हैं तो आपको यूपी से अगर केरल जाना है तो जितने भी राज्य बीच में आएंगे हर राज्य पर आपको टैक्स देना होगा, क्या ये सही चीज है, जी नहीं बिलकुल भी सही चीज नहीं है, ऐसा ही होता था, वैसे ही जो फ्रांस में इंटर्नल पीस थे, उनको खतम कर दिये गया, कि आपको देश के अंदर एक इलाके से दूसरे इलाके में जाने में टैक्स नहीं देना है, आराम से अपना समान ले कर जाईए, जो भी ड्यूस थे, उनको खतम कर दिया गया, और साथ में फ्रांस के अलग-अलग इलाकों में माप तॉल का सिस्टम अलग लग था कहीं पर एक किलो का बरावर 900 ग्राम होता था कहीं पर एक किलो का बरावर 1100 ग्राम होता था समझ गया तो वो चीजे खतम करके पूरे देश में सेम weight and measure को लाया गया ये सारी चीजें की गई इसके बाद आपको क्या किया गया language पर भी ध्यान दिया गया language पर ये ध्यान दिया गया कि जो reasonable dialects थे उनको discourage किया गया और French भासा जैसा कि parish में बोली और लिखी जाती थी उसको encourage किया गया जैसे आज भी अगर आप देखें तो इंडिया में हिंदी की बात करें मद परदेश, 36 गळवें अलग-अलग तरीके से बोलते हैं तो वैसा ही वहाँ पर भी था France में भी था Paris में आपको French भासा अलग तरीके से बोली जाती थी लिखी जाती थी दूसरे इलाकों में अलग-अलग तरीके से लिखी जाती थी तो उन सब को खतम करके तै किया गया कि जैसा पैरिस में फ्रेंच बोला जाता है, वैसा पूरे देश में बोला जाएगा, वैसा ही आपको बोलना है, वैसा ही लिखना है, आप दूसरी तरीके से चीज़े नहीं करेंगे अब इसके बाद एक और चीज़ वहाँ पर ये किया गया जो revolutionaries थे उन्होंने ये घोशना कर दी France में घूम घूम कर लोगों को बताये कि देखो हमने अपने देश में successfully राजा को हटा दिया aristocracy को हटा दिया equality लेती आए है democracy आगया है देश में liberty आगया है तो हम तो एक प्रकार से आजाद हो चुके हैं free हो चुके हैं और ये अब हमारी जिम्मेदारी है France के लोगों की France के सरकार की ये जिम्मेदारी है कि Europe के जितने भी लोग है Europe की जो जनता है उनको liberate कराया जाए despotism से यानि कि ताना शाही से absolutism से आजाद कराया जाए यानि कि Europe के सभी देशों को nation बनने में हम मदद करेंगे देश बनने में मदद करेंगे जिस प्रकार से France एक देश बन चुका है nation state बन चुका है उसी प्रकार से Europe के दूसरे देशों की हम मदद करेंगे ऐसा यहाँ पर घोषना कर दिया गया अब यहाँ पर अगर हम लोग आगे वढ़ें तो यह सारी चीजें यानि French Revolution जो हो रहा था वो तो France में हो रहा था लेकिन भाया France में कुछ भी हो रहा है तो उसके बारे में लोग को पता चलता था दूसरे देशों में जर्मनी में या फिर और भी दूसरे इलाकों में पता चलता था तो जब उन इलाकों में France के अलावा दूसरे देशों में जो पढ़े लिखे लोग थे एस्टुडेंट थे या फिर आपको अमीर लोग थे ये सब इन चीजों को देखते थे, शुनते थे, तो उनके मन में भी भाव आता था कि यार हमारे देश में भी ऐसा होना चाहिए, ठीक है, तो ये सारे लोग जो थे, फ्रांस के अलावा आसपास के देश जैसे जर्मनी में, या फिर इटली में, लॉंबार्डी में, आपको हंगरी में, क मैं बता देता हूँ कि जैकोबिन क्लब क्या था, जैकोबिन क्लब एक प्रकार का पॉलिटिकल पार्टी था, जो कि फ्रांस में बना था, उसी के विचार को फॉलो करते हुए, यूरोप के अलग अलग देशों में क्लब बनाए गये, अब यहाँ पर जैकोबिन क्लब का क् तो जैकोबीन कलब की बात करें, जैकोबीन कलब को follow करने वाले जो लोग थे, या फिर इस कलब के जो सदत से थे, वो समाज के गरीब हिस्सों से आते थे, मतलब जैसे कि जो मजदूर हो गए, छोटे दुकांदार हो गए, छोटे करमचारी हो गए इस प्रकार के लोग आते थे और इस क्लब के जो मेंबर होते थे, वो एक प्रकार से राश्टरवाद की भावना को बहुँ ज़्यादा वैलू देते थे एकोलिटी के भावना को बहुँ ज़्यादा वैलू देते थे, यहाँ पर यह एकनॉमिक्स के मालने में आजादी की बात करते थे कि हर किसी के पास अपनी संपत्ती होनी चाहिए, हर किसी को व्यापार में आजादी होनी चाहिए हर किसी को fraternity होना चाहिए, equality मिलना चाहिए, इस प्रकार की बातों में ये विश्वास रखते थे अब यहाँ पर इसी विचार के आधार पर दूसरे देशों में जब फ्रांस के आसपास के देशों में जब बहुत सारे आपको जैकोबिन कलब बन गए तो जब यहाँ पर फ्रेंच रिवॉलूशन के बाद फ्रांस में जो सरकार बने रिवॉलूशनरी गवर्मेंट बनी अब यह रिवॉलूशनरी गवर्मेंट क्या है? आपने कलास 9 में पढ़ा होगा लेकिन मैं शौर्ट में अधा देता हूँ कि देखिए 1789 में फ्रांस में रिवॉलूशन हुआ, फ्रेंच रिवॉलूशन, उसके बाद जो फ्रांस में सरकार बनी उसको हम लोग क्या कहते हैं? रिवॉलूशनरी गवर्मेंट कहते हैं तो revolutionary government जो थी, उन्हों ने एक प्रकार से France के आसपास के देशों के उपर हमला करना शुरू कर दिया, क्यों हमला करना शुरू कर दिया भाई? क्योंकि यहीं हमने देखा यहाँ पर France के revolutionary ने क्या कहा? कि हमारी जिम्मेदारी है कि आसपरोड के देशों को भी हम आजाद कराएं इसलिए इन्हों ने क्या कर दिया? हमला करना शुरू कर दिया और पूरी कहानी हमले की तो आप class 9 में पढ़ चुके हैं French Revolution के दरान ठीक है? तो यह जो जैकोबिन क्लब के मेंबर थे ना, यह जैकोबिन क्लब के मेंबर एक प्रकार से इन लोगों का स्वागत करते थे, कि हा उसको एक प्रकार से authoritarian government से चुटकारा मिल जाएगा, ताना सही से चुटकारा मिल जाएगा, और इस प्रकार के जो एक्टिविटीज थे जैकोबिन क्लब के, और इस प्रकार के जो प्रचार यह लोग करते थे, उसकी वज़से France की जो सेना थी, वो आसानी से Holland, Belgium, Switzerland, Italy, इन पहुची France के आसपास के देशों में, तो अपने साथ इन्होंने nationalism की भावना को भी पहुचाया, nationalism क्या होता है, देश के प्रती प्रेम क्या होता है, कैसे देश होता है, जो की France में काफी popular हो चुका था, वो Europe के दूसरे देशों में भी, दूसरे इलाकों में भी पहुचा, अब यह जो नक्षा आप देख रहे हैं यह उस समय का नक्षा है, उस समय का नक्षा आज के नक्षे से बहुत अलग था, जैसे आपको यहाँ पर कहीं भी जर्मनी देश नहीं दिख रहा है, पॉलेंड देश नहीं दिख रहा है, हंगरी देश आपको नहीं दिख रहा है, फ्रांस की सेना इधर हॉलेंड यानि नीदर लेंड में पहुंचने लगी इधर पहुंचने लगी इधर भी आसानी से पहुंची इटली के इलाके में भी पहुंच गई क्यों पहुंच गई भाई क्योंकि इन सभी इलाकों में जैकोविन क्लब की स्थापना हुई थी और जै क्लब्स, how did their activities and campaigns help to spread the idea of nationalism abroad? Explain. यह आपको explain करना है कि कैसे उनके activities ने किस प्रकार से nationalism के idea को France के बाहर फैलाने में मदद किया. तो वो चीज़ तो मैं अभी तुरंट आपको बता चुका हूँ, समझा चुका हूँ. अब यहाँ पर आगे अगर आप देखें, तो यहाँ पर topic से आपको Napoleon के बाद शुरू हो जाती है. यहाँ पर देखिए, आपको एक बात समझना है कि आपको class 10th में जो यह topic है जहाँ पर French Revolution के बात हो रही है, तो यहाँ पर कुछ गिने-चीने points ही आपको discuss किये गए हैं. आपको French Revolution अच्छे से दिमाग में रहेगा, तब आपको पता चलेगा कि यहाँ पर क्या बात हो रहा है. समझ गया? अब यहाँ पर हम लोग बात कर रहे थे किस चीज की, revolutionary government की, वो वहाँ से armies निकल कर आस पर उसके देशों में पहुँची, हम यहाँ पर आप बात करने लगे कि इसकी Napoleon की. Napoleon कब आया था, कैसे आया था, यह आपको पता है, आपने class 9 में पढ़ा है, मैंने पढ़ाया अच्छी तरीके से. तो Napoleon जो था, वो एक प्रकार से उसने खुद को राजा घुशित कर दिया था, emperor घुशित कर दिया था, फ्रांस का. तो France का emperor घुशित कर दिया, और France की सेना को लेकर वो आस पर उसके कई सारे देशों पर कबजा कर चुका था. ठीक है, कबजा कर चुका था, ठीक है. तो Napoleon जो था, वो एक प्रकार से बहुत अच्छा शाशक था. मतलब, सरकार चलाने में वो बहुत अच्छा था. कैसे भाई, कैसे अच्छा था? तो उसने सरकार चलाने के तरीके में बहुत सारे सुधार किये थे, जिसकी वज़ा से, जो आम जनता थी, उसको बहुत फाइदा होता था, बिजनेसमेन को बहुत फाइदा होता था, किसानों को बहुत फाइदा होता था, इस वज़ा से कहा जाता है, कि उसने बहुत अच्छी सरकार चलाई थी, क्योंकि उसने बहुत सारे सुधार किये थे जब वो फ्रांस में ताकत में आया फ्रांस में पावर में आया तो उसने बहुत सारे सुधार किये थे भाई उसने सुधार किया एक प्रकार से कि वहाई देखो वहाँ पर जैसे यहाँ पर जो प्रिविलेजिस थे बर्थ के अधार पर उनको खतम कर दिया फ्रांस में equality before law लागू कर दिया right to property लागू कर दिया इस प्रकार से बहुत सारे सुधार किया इसके अलावा equal made weight and measures का concept लाया और भी बहुत सारे जो कि यहाँ पर बताये गए हैं यह सुधार किये अब यहाँ पर देखे एक नुकसान भी था नेपोलियन का जो कि यहाँ पर बताया गया है अब यहाँ पर उसने कई जो अपना system लागू किया था जो कानून का एक list लागू किया था नेपोलियन के द्वारा उसको कहा जाता है civil code of 1804 या फिर नेपोलियोनी code भी कहते हैं उसमें क्या था उसमें था कि privileges बर्थ के अधार पर खतम कर दिये गए equality before law लागू कर दिया right to property लागू कर दिया और इसके साथ ही France में लागू करने के बाद France के आस पास के जितने भी देश थे जहां पर France का कबजा था या फिर France के बाहर नेपोलियन का कबजा था वहाँ पर भी इस code को लागू किया गया और इन इलाकों में जैसे की आपको Dutch Republic हो गया, Switzerland हो गया, Italy हो गया, Germany हो गया इन सभी जगों पर नेपोलियन ने क्या सुधार किये भाई? फ्यूडल सिस्टम को खतम कर दिया, किसानों को सर्फडम और मैनोरियल डियूस से आजाद कर दिया, गिल्ड रेस्टिक्शन को रिमूव कर दिया, ट्रांस्पोर्ट और कम्यूनिकेशन सिस्टम को इंप्रूव कर दिया, इस प्रकार के आपको सुधार किये थे अब यहां से एक question पूछता है, question यह पूछता है जो कि 2019 में आया है, how did Napoleonic code exported to reasons under fringe control, explain with example, यहां से आप example और यह चीज़े बता सकते हैं कि इस देश में, इस देश में यहां यहां export हुआ था और वहां पर यह यह सुधार किये गये थे, अब यहां पर कुछ terms हैं हों जो कि हो सकत है कि आपको समझ नहीं आ रहे हों, जैसे कि यहां पर यह सर्फडम क्या होता है, manorial dues क्या होता है, यह terms आप अगर अच्छे से समझना चाहते हैं, तो हमारा class 9 वाला French Revolution वाला वीडियो थोड़ा सा देख लीजिए, वहां पर अच्छे से समझा है, sort में एक प्रकार से बता द हैं, आपने किसी को दिया जमीन, कि लो इस जमीन पर तुम खेती करो, और उससे आप अपने घर में free में काम करवा रहे हैं, तो वो क्या हो गया, सर्फडम हो गया, ठीक है, इसी प्रकार से manorial dues क्या हुआ, आप जमीन दार हैं, किसी को आपने जमीन दिया कि लो इस जमीन पर मतलब चुंगी जो होता है न, चुंगी आपने सुना होगा, वो एक प्रकार से खतम कर दिये गया, इसके अलावा और भी बहुत सारे सुधार इसने किये थे, अब जब इसने बहुत सारे सुधार किये, नेपोलियन ने बहुत सारे सुधार किये, जो किसान थे, कारीगर थे मजदूर थे, जो व्यापारी थे, सभी लोग बहुत खुश थे क्यों खुश थे भाई? क्योंकि उनको बहुत फायदा हो रहा था बहुत freedom मिल गया था, उनके व्यापार अच्छे हो रहे थे उनके समान अच्छी बिक्री हो रही थी, किसानों को बहुत छूट मिल गया था उनको manorial dues नहीं देना था, सर्फडम नहीं देना था, बहुत प्रकार के आजादी उनको मिल चुकी थी तो यहाँ पर एक प्रकार से इससे बहुत फायदा हुआ, सभी लोग बहुत खुश थे लेकिन जिन इलाकों पर नेपोलियन का कबजा था, फ्रांस के बाहर जिन इलाकों पर नेपोलियन का कबजा था उन एलाकों में जो लोग थे, वो शुरुआत में तो बहुत खुश थे नेपोलियन के शाशन से, फ्रांस की साशन से बहुत खुश थे, लेकिन धीरे-धीरे वो लोग एक प्रकार से इसका विरोध करने लगे, इसके खिलाफ हो गए, खिलाफ क्यों हो गए भाय? क्योंकि य नुकसानों को मैनेरल ड्यूज नहीं देना है, सर्फडम नहीं है, उनको बहुत चीजों से आजादी होगी, बहुत तरीके के फाइदे हुए। censorship लागू कर दिया, force conscription लागू कर दिया, मतलब की सेना में जबरजस्ती लोगों को भरती किया जाने लगा, इसके साथ ही और भी बहुत तरीके के चीजे कीगे जिससे जनता उतनी खुश नहीं थी। इसलिए यहाँ पर लोग जो थे वो काफी नराज थे, बहुत सारे कारण थे। अब यहाँ पर भी एक question पूशता है कि what were the reaction of local people to the French rule, तो यहाँ पर आप सुरू में लिख सकते हैं कि initially people were happy from the benefit they got, after that जो नुकसान हुए उसको आप points बनाकर आसानी से यहाँ से लिख सकते हैं। तो यह topic एक प्रकार से आपका complete हो गया, अब इसके बाद यहाँ पर आता है topic number two, topic number two क्या है the making of nationalism in Europe, तो अभी तक हमने क्या समझा, अभी तक हमने समझा कि फ्रांस में nationalism का पहला expression आया, French revolution के वज़े से, और French revolution के बाद फ्रांस की जो आर्मी थी वो आसपास के देशों पर अभजा करने लगी, नेपोलियन आया, उसने कफी सारे सुधार किये, उसने बहुत सारे ideas को दूसरे इलाकों तक पहुचाया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, लोग जो थे उसको पसंद नहीं करने लगे, आगे चलकर 1815 में 1815 में नेपोलियन हार गया, ये तो आपको पता ह तो उसके बाद, अब फ्रांस के बाहर निकल कर, यूरोप के अलग-अलग इलाकों में जो नेशनलिज्म की भावना है, वो कैसे डेवलप हुई, वो कैसे एक प्रकार से आगे बढ़ी, ये चीज़ यहाँ पर इस टॉपिक में हम पढ़ने वाले हैं, तो यहाँ पर जब हम नेशनी स्टेट as we know them today, यानि कि mid 18th century, यानि कि करीब 1750-1760 के आस-पास का नक्षा अगर आप देखें, यूरोप का नक्षा, तो वहाँ पर आज जो देश है न, उस नाम के देश होते ही नहीं थे, मतलब जिस रूप में, जिस तरीके से आज का नक्षा है यूरोप का, वै नक्षा दिया गया है, जो कि आपको करीब 17, 18, 15 का है, इन दोनों नक्षों को अगर आप देखेंगे, तो वहाँ पर आज जो देश हैं, वो देश आपको नहीं दिखेंगे, जैसे, यहाँ पर आपको जर्मनी नाम का देश नहीं दिख रहा है, यहाँ पर आपको पोलेंड नाम का देश नहीं दिख रहा, पॉलेंड दिख रहा है, लेकिन ये आपको 1700 में, 1750, 1760, 1800 के आसपास पॉलेंड जो है, रशिया ने कवजा कर लिया था, फिर यहाँ पर इटली नाम का देश नहीं था, यहाँ पर कई सारे छोटे-छोटे आपके इलाके हुआ करते थे, साथ ही यहाँ पर Habsburg Empire हुआ करता था, जहाँ पर कि आज के Hungary, आज के Austria और कई सारे इलाकों को मिलाकर एक राजा इस पूरे इलाके पर साशन करता था, इसके साथ ही जो आपका Greece है, या फिर और भी जो आपका Eastern Europe है, वहाँ पर आपको Ottoman Empire का साशन था, वहाँ पर Europe के लोग ख देखते हैं जहाँ पर Nation State है, नेशन इस्टेट क्या होता आपको पता है, कि Seared Culture, Seared History से जो देश बनता है, जहाँ पर लोगों में एकता की भावना होती है, जहाँ के Ruler और आम जनता सभी में एक समान भावना होती है, वो Nation State उस प्रकार से बनता है, तो यहाँ पर वैसा कु कबजा कर लिया, तो यह भी उसका देश हो गया, यहाँ भी कबजा कर लिया, तो यह भी उसका देश हो गया, और दूसरे राजा ने कबजा कर लिया, तो यह दूसरे राजा का देश हो गया, ऐसा चलता था वहाँ पर, समझ गया, मतलब कि जो आम जनता है, आम जनता को प्रेम देश नाम का कोई चीज ही नहीं था, उसको बस यह पता था कि अभी मेरे उपर कौन सा राजा शाशन कर रहा है, वही मेरा देश है, इस प्रकार से चलता था, समझ गया, तो यहाँ पर यह इस्थिती थी कब आपको मिड 18 सिंचुरी में 1750, 1760, 18 के आसपास तक यही इस्थिती थी, अब यहाँ पर यही चीज कहता है, कि तो अभी तुरंत मैंने आपको नक्षा दिखाया, वहाँ पर जर्मनी देश नाम का देश आपको नहीं दिखा, इटली नाम का देश नहीं दिखा, या फिर और भी कैसारे देश आपको नहीं दिखे जो कि आज आपको देखते हैं, क्यों बाभाई ऐसा क्यों था? उसका कारण ये था कि यहाँ पर राजा शाशन करते थे और एक राजा पूरे जर्मनी का राजा नहीं था बलकि जर्मनी के छोटे हिस्से का एक राजा था दूसरे छोटे हिस्से का दूसरा राजा था इस प्रकार से अलग-अलग इलाके में अलग-अलग राजा शाशन करते तो यहां पर कहता है कि इस्टर्न और सेंट्रल यूरोप में कई सारे ओटो क्रेटिक मोनार्की रूल करते थे यानि ताना, शाह, राजा रूल करते थे या फिर जो राजा होता है, रूलर होता है वो रूल करते थे और यहां पर जो लोग रहते थे इनके इलाके में वो लोग जो होते थे उनके बीच में किसी भी प्रकार से सेरिंग, कलेक्टिव आइडनिटिटी या फिर कॉमन कल्चर या फिर कॉमन हिस्ट्री नाम की चीज नहीं थी उदाहरन भी दिया गया है उदाहरन में क्या कहता है कहता है कि यहां पर जैसे उदाहरन नक्षे से आपको ज़्यादा बहतर समझ में आएगा यहां पर देखिया आप अगर नक्षा देखें तो यहां पर आपको क्या दिख रहा है एक इंपायर की हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर है empire Habsburg empire, कौन सा empire है भाई, Habsburg empire, यहाँ पर है आपका ये वाला empire Habsburg empire, अब Habsburg empire को अगर आप देखें तो आज का आउस्ट्रिया देश इसी में आता है, आज का हंगरी देश इसी में आता है, इसके अलावा कई सारे छोटे छोटे देश हैं आज, जिस इलाके से म अलग-अलग इलाके में, लोग अलग-अलग भाषा बोलते थे, इस इलाके में लोग अलग बोलते थे, यहां पर अलग बोलते थे, लोगों का कल्चर भी अलग-अलग था, लोगों को एक दूसरे से मतलब नहीं था, मतलब कि यहां बोहेमिया वाले लोगों को, ट्रिंस्में identity नाम की चीज़ नहीं थी समझ गया तो यहाँ पर आगे वड़े तो आगे यहाँ पर कहता है Habsburg Empire कहीं उदारन दिया है Habsburg Empire that ruled over Austria-Hungary for example was a patchwork of many different regions and peoples वो कई सारे अलग अलग प्रकार के लोगों से कई सारे अलग अलग प्रकार के इलाकों से मिलकर बना हुआ था Habsburg Empire It included the Alpine region, the Tyrol, Austria, Suddenland as well as Bohemia where the aristocracy was predominantly German-speaking It also included Italian-speaking provinces of Lombardy and Venetia In Hungary, half of the population spoke Magyar while the other half spoke variety of dialects In Galicia, the aristocracy spoke Polish Beside these three dominant groups there also lived within the boundaries of empire amass subject peasants people Bohemians and Slovak to the north Slovenes in the Karniola Croats to south Romans to the east in Transylvania ठीक है? तो ये सारे आप क्या देख रहे हैं? ये सारे लोगों के group हैं मतलब क्या? मतलब कि इतने प्रकार के society में अलग अलग groups थे Habsburg Empire में कहीं पर कोई दूसरा भासा बोल रहा है कोई दूसरा धर्म है कोई दूसरा जाती है कोई ethnic group अलग है मतलब लोगों के बीच में shared culture, shared identity shared history नाम की चीज़ आपको कहीं नहीं दिख रही क्यों नहीं दिख रही? क्योंकि हैं ही नहीं लोग जो हैं वो एक देश में क्यों है? क्योंकि वहां पर एक राजा का शाषन है तो यह एक प्रकार का क्या हो गया? यह जो आपका Habsburg Empire है क्या यह nation state है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं है क्या यह nation है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं है क्या है? यह एक state है जहां पर की political authority है ruler के पास और साथ में sovereignty है लेकिन यहां पर common identity, common culture, common history नहीं है जिसकी वज़ा से यहां पर इसको हम nation state नहीं कहेंगे ठीक है तो यह सारे चीज़े आप यहां पर देख सकते हैं और यहां पर वही बात अंत में लिखी गई है जो कि मैंने कहा कि such differences did not easily promote a sense of political unity The only tie binding these diverse groups together was a common allegiance to the emperor इन सब लोगों को एक साथ बांधे रखने वाली चीज़ क्या थी? वो सिर्फ एक चीज़ थी कि वो सभी लोगों का राजा एक था एक ही Habsburg Empire सभी इलाकों पर रूल कर रहा था नहीं तो सभी इलाकों में कोई common चीज़ नहीं थी अब यहाँ पर आगे देखे तो आगे एक question भी पूछता है How did nationalism and the idea of nation state emerge? तो यहाँ से nationalism की भावना और nation state का feeling की भाई nation state होना चाहिए ये कैसे सामने आया? हमने अभी तक इस्तिती देख ली कि भाई अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और तो समझते हैं अब यहाँ पर आये जड़ा सा फ्रांस की सोरी यूरोप की society की बात करते हैं कि यूरोप में class कैसे थे? society किस प्रकार से थे? ये चीज़े समझते हैं तो यहाँ पर topic है हमारा topic number 2.1 the aristocracy and the new middle class क्या है? aristocracy and the new middle class तो यहाँ पर aristocracy क्या होती है? यह आपने class 9 के French Revolution के chapter में पढ़ा है कि जो upper class के लोग थे जैसे कि राजा के मंत्री हो गए बड़े-बड़े अधिकारी हो गए सरकार में जो कि power hold करते हैं जैसे general वगेरा हो गए मंत्री हो गए विदायक हो गए इस प्रकार के लोग हो गए वो aristocracy माते थे जो कि एक प्रकार से society के upper class के लोग थे अमीर लोग थे, करोरपती लोग थे जमिंदार लोग थे, अधिकारी लोग थे इस प्रकार से बड़े-बड़े लोग हो गए उसी प्रकार से यहाँ पर यूरोप में जमिंदार होते थे जिनकों की landed aristocracy कहा गया है कि जिनके पास बहुत बड़े बड़े land होते थे, पूरे गाउं के वो मालिक होते थे, पूरे शहर के वो मालिक होते थे, इस प्रकार के यहाँ पर aristocracy के लोग होते थे इनका एक प्रकार से जो life था, वो एक प्रकार से यूरोप के किसी भी इलाके में आप चले जाएं, एक जैसा था मतलब कि France का aristocracy जैसा रह रहा है, वैसा जर्मनी का भी है, वैसा दूसरे का भी है, वैसा यूरोप के हर इलाके में और साथ में यहाँ पर जो यह लोग थे, यह आपको गाओं के इलाकों में इनके बड़े-बड़े state होते थे, महल होते थे और सहर में घर हुआ करते थे, यह आपस में बाचीत करने के लिए French भासा यूज करते थे, डिप्लोमेसी के लिए या फिर किसी और से discussion करने के लिए French भासा का यूज करते थे, और इनके जो families होते थे, यह साधी के द्वारा connected होते थे, मतलब क्या, मतलब कि France का कोई aristocracy का बंदा है, वो जाकर अपनी बेटी की साधी कहां करेगा, जर्मनी के aristocracy के परिवार में, इस प्रकार से मतलब कि अमीर परिवार है तो अमीर परिवार मे इनके संख्या बहुत छोटी थी, बहुत जादा संख्या में यह नहीं थे, और साथ में यूरोप में जो majority population थी, वो किसान थी, खेती करती थी, समझ गया, किसान ही करती थी, जादा तर लोग जो क्या करते थे, खेती करते थे यूरोप में, अब यहाँ पर एक चीज़ समझाया गया है, यहाँ पर, यहाँ पर कहता है कि देखिए, अगर आप जाते हैं वेस्ट यूरोप में, तो वहाँ पर क्या था, वहाँ पर छोटे किसान और भाडे पर जमीन लेकर किसान खेती किया गरते थे, लेकिन अगर आप इस्टर्न यूरोप और सेंट्रल यूरोप की बात करें, तो वहाँ पर जो जमिनदार होता था, वो बड़े बड़े स्टेट पर खेती करवाता था, और वहाँ पर मजदूरों से खेती करवाता था, मतलब कि वो अपना खेती करवाता था, मजदूरों को employ करता था, अब यह Western Europe, Eastern Europe की बात हो रही है, तो इसको जरा सा नक्से से समझेगा, तो अच्छा होगा, अब देखें, यह Europe का नक्षा है, इसमें आप आसानी से बता सकते हैं, कि भाई, West किधर है, East किधर है, तो यह वाला region आपका क्या हो गया, Western Europe हो गया, और यह region आपका Eastern Europe हो यहाँ पर छोटे-छोटे किसान थे, या फिर जो भाड़े पर टेनेंट्स थे, जो कि भाड़े पर जमीन लेकर खेती करते थे, लेकिन यहाँ पर इस इलाके में क्या होता था, States चलते थे, मतलब कि एक जमिंदार है, वो पूरे बड़े इस गाउं में, पूरा खेती उसका है, और वहाँ पर मजदूर खेती कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, और उनको वितन मिलता है, इस प्रकार से यहाँ पर यह चीजे चलती थी, ठी है, अब यहाँ पर आगे बढ़ें, तो आगे यहाँ पर क्या कहता है, आगे कहता है, कि in western and parts of central Europe, the growth of industrial production and trade meant the growth of towns and the emergence of commercial classes, whose existence was based on production for the market, अब यहाँ पर एक समझ यह, कि देखिए, जो industrialization हुआ था, industrialization क्या होता है, क्यों हुआ था, कैसे हुआ था, यह आगे के chapters में आप पढ़ेंगे, तो यहाँ पर जो industrialization हुआ था, मतलब कि जो फैक्ट्रिया लगने लगी थी, फैक्ट्रियों में production होने लगा था, वो आप आपको कहा हुआ, आपको Western और Central Europe के कुछ ही इलाकों में पहले हुआ था, मतलब वहाँ पर एक स्की शुरुवात हुआ थी, क्यों हो इसी भाई, क्योंकि अगर आप नक्षा देखिए, तो industry की शुरुवात, industrialization की शुरुवात कहां से हुई थी, ब्रिटेन से हुई थी, पर भी industrialization पहले आ गया, जल्दी आ गया, Eastern Europe के इलाके में नहीं पहुचा था, क्यों नहीं पहुचा था, आप समझ गया, क्योंकि Western Europe आपको England से नजदीक था, वहाँ पर industrialization हुआ था, इस वज़से, अब जब industrialization हो गया, industrialization की वज़से, कई सारे सहर बहुत ग्रो करने लगे क्यों ग्रो करने लगे, क्योंकि वहाँ पर फैक्ट्रियां लगने लगी और लोग वहाँ पर काम करने लगे, जो कि फैक्ट्रियों में market के लिए production कर रहे हैं, मतलब कि export करने के लिए, दूसरे देशों में, दूसरे जगहों पर समान को बेचने के लिए production कर रहे हैं, काम कर Industrialization England में भले ही 18th century में आ चुका था लेकिन जो हमारा Western Europe है या फिर जर्मनी के कुछ हिस्सों है वहाँ पर ये 19th century के दौरान ही आया उसके पहले industrialization नहीं आया था अब आगे कहता है कि in its wake a new social groups came into being a working class population and middle class made up of industrialist businessmen professionals जब industrialization हुआ तो industrialization की वज़ा से बहुत सारे लोगों की जिंदगी बदल गए कुछ लोग व्यापार करने लगे, export-import का काम करने लगे कुछ लोग जो थे वो मजदूर बन गए जाकर फैक्टरियों में काम करने लगे तो इस वज़ा से नए social group बन गए पहले क्या था? पहले यूरोप में aristocracy होती थी और किसान होते थे लेकिन अब यहाँ पर industry आने की वज़ास से कुछ लोग आपको क्या हो गए? मजदूर बन गए कुछ लोग क्या बन गए? एक प्रकार से middle class में आ गए middle class का आ गए? मिडल क्लास में कौन आ गए? professionals आ गए जैसे की कोई नौकरी करता है अच्छी नौकरी कर रहा है तो वो आ गया इसके साथ ही businessmen आ गए industrialist आ गए इस प्रकार के लोग आ गए middle class में उसके साथ ही working class population भी आ गया जो की मजदूरी करता है नौकरी करता है इस प्रकार के लोग भी आ गए ठीक है आगे कहता है कि in Central and Eastern Europe these groups were smaller in number till late 19th century Eastern Europe और Central Europe में इस प्रकार के जो middle class के लोग थे working class population था ये late 19th century तक यानि कि 1880-90 तक ये लोग क्या थे? बहुत ही कम संख्या में थे It was among the educated liberal middle classes that idea of national unity following the evolution of aristocratic privileges gained popularity आपने class 9th में French Revolution पढ़ा है वहाँ भी middle class की बात आई थी वहाँ भी आपने देखा था कि middle class ही था जिसके मन में ये ideas आये थे कि भाई हमें क्या करना है हमें aristocracy से आजादी पानी है हमें एक प्रकार से constitution चाहिए parliament चाहिए democracy चाहिए वही चीज यहाँ पर भी कहता है कि जो ये educated liberal middle class आया इसी के मन में idea आया कि क्या चाहिए हमें nation state चाहिए हमें national unity बनानी है हमें aristocratic privileges खतम करने है हमें equality इस्टैबलिस करनी है democracy इस्टैबलिस करनी है और यही से middle class की बात से शुरू होती है कि भाई nationalism क्या होता है nationalism कैसे आया यूरोप में कैसे आया इनके बीच में विचार कैसे फिला ये सारी चीज़े अब यहाँ पर देखें आपके सामने question है और topic भी है question number topic number 2.2 question क्या है what did liberal nationalism stand for nationalism एक प्रकार से short में हम समझ चुके है यहाँ पर हम देख रहे है liberal nationalism अब यह क्या चीज़ है भाई nationalism और liberal nationalism क्या फरक है तो पहले इसको समझते हैं फिर उस चीज़ को अच्छे से समझेंगे अब यहाँ पर कहता है कि ideas of national unity in early 19th century Europe was closely allied to ideology of liberalism यानि कि जो national unity national unity कहने की बात का मतलब यहाँ क्या कह रहा है यहाँ पर कह रहा है जैसे हमने देखा कि जर्मनी नाम का देश नहीं था नक्षे में देखा ना जर्मनी नाम का देश नहीं था तो जर्मनी भाषा जर्मनी के इलाके में आज जो जर्मनी है वहाँ पर जर्मन भासा बोलने वाले जो लोग रहते थे उनके मन में ये विचार आया कि जितना भी इलाका है जहां पर जर्मन भासा बोलने वाले लोग रहते हैं इन सब को मिला कर क्या किया जा एक देश बनाया जा जर्मनी देश उसी प्रकार से इटिली नाम का देश नहीं था लेकिन लोगों के मन में ये भावना थी कि भाई हम लोग क्या करें इटैलियन भाषा बोलने वाले लोगों का एक देश बनाएं जिसका नाम होगा इटिली तो इस प्रकार से national unity करने की भावना की यहाँ पर बात हो रही है ideas of national unity in early 19th century was closely allied to idea of ideology of liberalism अब यह liberalism क्या ideology है, क्या चीज़ है भाई, यह एक चीज़ हम इस तरह सा समझना है तो उसके लिए हम आगे बढ़ते हैं, तो आगे यहाँ पर कहता है कि the term liberalism derives from the Latin root liberal, meaning free liberal का मतलब क्या होता है, free होता है, उसी से आया क्या liberalism आया, ठीक है अब यहाँ पर कहता है कि for the new middle class, liberalism stood for freedom of individual and equality of all before law politically it emphasized the concept of government by consent अब liberalism का मतलब क्या हुआ, यहाँ पर liberalism से क्या मतलब समझ में आ रहा है आपको यहाँ पर समझ में आ रहा है कि liberalism का मतलब है कि हर वेक्ती को आजादी होगी, freedom for the individual इसके साथ ही equality of all before law कानून के सामने सब आदमी बराबर होंगे इसके साथ ही यहाँ पर government जो होगी वो consent से बनेगी, मतलब सरकार जो होगी वो democratic होगी लोग वोट देंगे और वैसे सरकार चुनेंगे समझ गया यह आपका मतलब है किस चीज का liberalism का ठीक है अब यहाँ पर आगे कहता है कि since the french revolution, liberalism had stood for the end of aristocracy and clerical privileges, a constitution and representative government through parliament, 19th century liberals also studied the inviolability of private property ठीक है? अब यहाँ पर क्या हुआ french revolution हुआ french revolution आप पढ़ चुके हैं पिछले साल french revolution के साथ ही जो यहाँ पर liberal nationalism था, liberal ideology थी, उसमें कई सारी चीज़े आ गए जैसे autocracy खतम होना चाहिए, जो clerical privileges है वो खतम होना चाहिए, constitution देश में होना चाहिए, representative government होना चाहिए, democracy होनी चाहिए इसके साथ ही यहाँ पर parliament होनी चाहिए, private property का लोगों को अधिकार होना चाहिए, यह सारी चीज़े अब लेकिन यहाँ पर liberal nationalism की बात करें, तो liberal nationalism में एक चीज़ नहीं आता था, एक चीज़ included नहीं था यहाँ included नहीं था, वो था universal adult suffrage, universal suffrage नहीं था मतलब, liberal nationalism तो यह बात करता था कि सभी लोग कानुन के सामने बराबर होंगे, सभी लोगों को आजादी होगी, सभी लोग property रखने पाएंगे, parliament होगी, democracy होगी, voting होगा, voting होके सरकार बनेगा, parliament चुनी जाएगी यह सारी बाते जो हैं, यह सारी बाते liberalism में included थी, liberal nationalism में आती थी, लेकिन उसमें एक चीज़ नहीं आता था, वो था equality, कैसी equality वाई, vote देने के अधिकार में equality, मतलब, मतलब कि सभी लोगों को vote देने के अधिकार की बात यह लोग नहीं करते थे, जो यह middle class के लोग थे, जो की एक प्रकार से काफी पैसे वाले लोग थे, यह जो लोग थे, यह लोग क्या चाहते थे, यह लोग चाहते थे, कि जो voting देने का अधिकार है, वो किसके पास रहे, वो पैसे वाले लोगों के पास रहे, मतलब जो tax देता है, जिसके पास पैसे है, उसको सिर्फ voting देने का अधिकार दिया जाएगा, तो यह जो चीज है, यह चीज आपने French Revolution में भी देखा था, कि French Revolution में जब पहली बार National Assembly चुनी गई थी, उसके लिए पुरा system बनाया तो वहाँ पर यह active citizen का concept लाया गया था, कि जो लोग tax देते हैं, जो लोग मर्द हैं, वही क्या करेंगे, सरकार बनाएंगे, या फिर सरकार में जाकर बैठेंगे, जो passive citizen है, वो लोग जाकर किसी भी तरीके से involved नहीं होंगे, तो यहाँ पर यही कहता है कि you will recall that in revolutionary France, which marked the first political experiment in liberal democracy, the right to vote and to get elected was granted exclusively to property owing men. यहाँ पर यही चीज़ कहता है कि आपने French Revolution पढ़ा, वहाँ पर आपको पता है कि यहाँ पर जब पहली बार liberal democracy लागू की गई, तो वहाँ पर vote देने का अधिकार और सरकार में चुने जाने का अधिकार जो था, वो सिर्फ पैसे वाले लोग, यानि जो property रखने वाले मर्द थे, उनको दिया गया था. यहाँ पर यही चीज़ आगे कहता है कि men without property and all women were excluded from political rights, only for a brief period under the Jacobins, did all adult male enjoy suffrage. तो यहाँ पर वही चीज़ जो मैंने कहा कि भाई देखे जो लोग tax नहीं देते थे, जिनके पास property नहीं थी, और साथ में सारी महिलाएं, इनको vote देने का अधिकार नहीं दिया गया था, लेकिन बीच में एक समय आया था, जिसमें जैकोविन कलब का साशन था फ्रांस पर, तो उन्होंने एक समय के लिए सभी मर्दों को, सभी मर्दों को, औरतों को नहीं, सभी मर्दों को vote देने का अधिकार दिया था, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, जब नेपोलियन आया और नेपोलियन कोड लागू किया गया, तो वहाँ पर फिर से limited suffrage लागू कर दिया गया, महिलाओं को फिर से minor का status दे दिया गया, और महिलाओं को कोई भी काम करने से पहले अपने husband या फिर father से पूछना होता था, उनकी मर्जी के बिना वो कुछ भी नहीं कर सकते थे, लेकिन बीच में, जब यहाँ पर Jacobin Club का साशन था, तब वहाँ पर महिलाओं को काफी सारे जिन लोगों को active citizen घुशित नहीं किया गया था, उन्होंने क्या किया, वो कई सालों तक, कई वर्सों तक आंदुलन चलाया, ताकि उनको भी बराबर का दर्जा, बराबर का अधिकार मिल जाए, ठीक है, तो liberal nationalism की बात कर रहे हैं, अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं economic sphere, बहुत ही simple question भी है, कि what did liberal nationalism stood for, यह आप से simply पूछता है, लेकिन यहाँ पर देखिए, दो चीजों के बारे में पूछेगा, पहला आपको पूछेगा political sphere, तो political sphere में क्या होता है, यह तो हमने अभी तक पढ़ लिया, अब इसके बाद आपको important है कि economic sphere में क्या बोलता है, economic sphere मे तो दोनों हिसाब से, liberal nationalism का political ideology क्या है, और economic ideology क्या है, यह दोनों आपको ध्यान रखने है, दोनों आपके लिए important है, काफी important है, तो हमने अभी तक political की तो बात कर ली, अब आईए क्या करते हैं, हम लोग economic sphere में, liberal nationalism क्या कहता है, यह समझते हैं, मने economics के मामले में, पैसे के मामल of state imposed restriction on the movement of goods and capital, सबसे पहला कहता है, सबसे पहला कहता है, कि freedom होना चाहिए market में, मतलब कि जिसको जितना दाम पे जो चीज बेचना है, बेचे, जिसको जितना दाम पे खरीदना है, खरीदे, जहां बेचना है, बेचे, कोई एक प्रकार से रोक टोक नहीं होना चाहिए, साथ में state imposed restriction नहीं होना चाहिए, मतलब कि आप इस शहर से बाहर ले जाएगा, तो टैक्स देना पड़ेगा, दूसरा सहर में ले जाएगा, तो ज्यादा टैक्स देना पड़ेगा, आप इस सहर में ले जाकर समान नहीं बेच सकते हैं, इस प्रकार का किसी भी प्रकार का रोक टो नहीं होना चाहिए, during the 19th century, this was a strong demand of emerging middle class, middle class की बीच में ये बहुत बड़ा demand था कि भाहिया, क्या होना चाहिए, हमारा जो economics के मामले में liberal nationalism है, उसको अच्छी से लागू करना चाहिए, जैसे freedom of market होना चाहिए, state imposed restriction नहीं होने चाहिए, ये सारी चीजे नहीं करने के लिए, मत century, अब यहाँ पर Germany का सबसे पहले हम लोग उदारन देखते हैं कि Germany में किस प्रकार से सुधार किये गया, किस प्रकार से liberal nationalism की ideology को लागू किया गया, economics में कैसे सुधार किये गया, तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें, तो यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं Napoleon की, तो Napoleon इलाके में कई सारे छोटे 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 राज्ये होते थे, जो कि अपने अपने इलाके पर साशन करते थे, तो जब Napoleon ने इन इलाकों में सुधार किये, economic सुधार किये, economic एक प्रकार से measures लिये, तो उसने क्या किया, उसने 39 states का confederation बनाया, मतलब कि 39 छोटे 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 समूह बनाया, जिसका एक group बना दिया, और वो लोग economic को एक साथ मिल कर देखते थे, ठीक है? अब ये जो सारे छोटे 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 आपके states थे, छोटे छोटे राजा यहाँ पर रशाशन करते थे, ये लोग जो थे, इन सभी का अपना currency था, सभी states का अपना currency था, अपना weight और major का तरीका था, और इसके साथ ही एक शहर से दूसरे सहर जाने के दौरान हर state में tax देना पड़ता था, जैसे उदारन के लिए कहता है कि 1833 में हैंबर्ग और नियूरंबर्ग से नियूरंबर्ग जाने में, अगर किसी वक्ती को जाकर हैंबर्ग से जाकर नियूरंबर् तो उसको बीच में एक 11 कस्टम बेरियर से गुजरना पड़ता था और हर कस्टम बेरियर पर 5% का tax देना पड़ता था, मतलब कि हर state जहां से वो गुजरेगा वहां से उसको 5% tax देना पड़ेगा, सोचिए कि उसको कितना 55% करीब उसको tax देना पड़ गया, अब आगे यहा आधार पर या फिर लिंथ के आधार पर लिए जाते थे, कपड़ा है तो लिंथ के आधार पर या फिर कुछ समान है तो वजन के आधार पर, अब यह चीज़ आप सुचिएगा कि सीधा सीधा 5% ले लिया, नहीं, वहां पर हर state का अपना मापने का तरीका अलग था, तॉलन time-consuming calculation, the measure of cloth for example was ill in which in reason stood for a different length, an ill of textile material bought in Frankfurt would get you 54 cm of cloth, in mains 55 cm, Nuremberg 65 cm, in Frimberg 53.5 cm, अब देख सकते हैं कि एक ही कपड़ा अगरा फ्रेंकफर्ट मे ले तो आपको अलग मापका मिलेगा, दूसरे जगा अलग मापका, तीसरे जगा अलग मापका, तीसरे जगा अलग मापका, चौथे मतलब क्या हुआ, मतलब कि हर चुंगी पर, हर barrier पर, हर custom barrier पर आप रुके, आप वजन करवाएंगे, उसको तौला जाएगा, उसका मापने का तरीका अलग है, उसको फिर से वहां से tax calculate किया जाएगा, फिर आप से tax लिया जाएगा, तो ये सारी जो चीजे थी ना, एक प्रक conditions were viewed as obstacle to economic exchange and growth by the new economic, new commercial classes, who argued for the creation of unified economic territory, allowing the unhindered movement of goods, people and capital. जो ये चीजे थी, ये सारे रुकावट जो थे economics के मावले में, business के मावले में, trade के मावले में, ये एक प्रकार से economic exchange में, रुकावट के रूप में, obstacle के रूप में दिखी जाती थी, middle class के लोगों के द्वारा, या फिर industrial लोगों के द्वारा, और ये लोग चाहते थे, कि इ ये चीज नहीं होगा, रोक टोक नहीं होगा, तो व्यापार अच्छे से movement होगा, अब आगे यहाँ पर कहता है कि in 1834, a customs union और Zolverin, Zolverin, question यहां से बनता है, what do you mean by Zolverin, what is Zolverin, इस प्रकार से, Zolverin क्या है, एक customs union है, जो कि प्रसा के initiative से form हुआ था, यानि प्रसा के पहल पर form हुआ था, और जितने भी German states थे, उन्हें से ज्यादातर German states ने एक प्रकार से इसको join किया था, अब इसका मतलब क्या है, यह क्यों बनाया गया था, तो यह एक प्रकार से बनाया गया था, कि जो economic movement है, goods का movement है, उसको आसान बनाया जा सके, उसमें कोई भी hindrance ना आए, त में कोई भी tariff barrier नहीं होगा, इसके साथ ही 30 से ज़्यादा currencies होती थी, उनको खतम करके मातर 2 currency कर दी, पूरे German region में कितने currency होगे, 2 currency होगे, इसके साथ ही railway का network बनाया गया, और इसके साथ ही आपको और जो और भी जो रुकावट थे, goods के movement में उनको आसान किया गया, तो यह करने की वज़ा से, economic unity एक प्रकार से बनी, और economic unity बनने की वज़ा से, यहाँ पर जो German regions थे, उनके बीच में political unity भी बढ़ी, क्यों बढ़ी भाई, क्योंकि जर्मन के अलग लग इलाके के लोग आपस में trade करने लगे, व्यापार करने लगे, railway होने से movement करने लगे, आना जाना होने लगा, लोग mail मिलाप करने लगे, तो लोगों के बीच में unity की भावना भी बढ़ने लगी, और इस से आपको nationalist sentiment भी काफी बढ़ा, और national unity के लिए भी काफी मजबूती मिली, अब यहाँ पर हमारे सामने है topic 2.3, 2.3 क्या कहता है, a new conservatism after 1815, तो अभी तक हमने क्या समझ था कि यहाँ पर जो liberal nationalism है वो क्या होता है, liberal nationalism क्या होता है, किस प्रकार से होता है, उसके political माइने क्या है, economic माइने क्या है, यह हमने समझ लिया, अब यहाँ पर हम लोग 1815 के बाद के यूरोप की बात करने वाले, क्यो भाई 1815 में क्या हुआ था, 1815 में निपोलियन हार गया निपोलियन हार गया, तो यूरोप के बहुत बड़े इलाके पर उसका कबजा था, वो सारे इलाके फ्री हो गये, निपोलियन खतम हो गया, उसके बाद क्या हुआ यह समझते हैं, तो यहाँ पर यही कहता है कि following the defeat of Napoleon in 1815, European governments were driven by spirit of conservatism, यानि कि निपोलियन की हारने के बाद यूरोप में जो सरकारे बनी, या फिर सरकारे जो power में थी, वो conservatism को बढ़ावा देने लगी, उसके हिसाब से सरकारे चलाने लगी, तो भाई यह conservatism क्या होता है, तो conservatism एक विचार है, एक ideology है, conservative मतलब, मतलब वो लोग जो कि conservatism के ideology को रखते हैं, conservative होते हैं, ठीक है, अ यहाँ पर कहता है कि a political philosophy that stressed the importance of tradition, established institution and customs and preferred gradual development over two quick changes. अब यहाँ पर conservativeism को समझना है, जैसे हम लोग अगर बात करें, जैसे हमारे देश में अगर आप लोग बात करें, तो किसको हम लोग conservative कहते हैं? conservative जैसे कि अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो मैंने shirt पहना हुआ है, jeans पहनता हूँ मैं, जूते भी पहनता हूँ और western style के कपड़े पहनता हूँ. तो कुछ लोग आएंगे बोलेंगे कि नई देखो यह चीज जो है न यह सही नहीं है. क्यों सही नहीं है भाई, तुम इंडियान हो, तुमको क्या पहनना चाहिए, धोती पहनना चाहिए, कुर्ता पहनना चाहिए, और धोती गमची पहन कर चलना चाहिए. क्यों भाई, क्योंकि यह हमारा culture है, यह हमारा history है, तो यहाँ पर जो यह ideology है कि भाई देखो, आपको पुराने tradition को, पुराने culture को, पुराने एक प्रकार से behavior को बनाये रखना है, पुराने institutions को बनाये रखना है, इस प्रकार के विचार को हम लोग क्या कहते हैं, conservative विचार कह ठीक है, यह simple समझ गया, कि मतलब पुराने जितने भी institution है, जैसे कि पुराना क्या है, पुराना तौर तरीका कि आप लोग किसी से मिलते हैं, तो आपको पैर चुकर प्रनाम करना है, अब यह सही गलत मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन यह हमारा पुराना culture है, ठीक है, अब य अगर कोई व्यक्ति आकर मुझे force करे, कि भाई देखो तुम क्या करो, यही करो, जो आदमी मिले उसको पैर चुकर पढ़नाम करो, धोती कुर्ता पहनो, सट मत पहनो, कुर्ता पहनो, या फिर तुम जो हो, तुम खाना खाओ, तो टेबल पर बैठ कर मत खाओ, जमीन पर बै सरकार के विचार से, यूरोप के जितने भी सरकारे बनी 1815 के बाद, वो सारे प्रेरित थी, उसी हिसाब से सरकार चला रही थी, मतलब क्या हुआ, मतलब यही कहता, conservative क्या होते हैं, यह बताया गया, conservative believed that established traditional institutions of state, society, like the monarchy, church and social hierarchies, property and the family should be preserved, यूरोप के मामले में बात कर रहा है, कि यूरोप के मामले में conservative क्या चाहते थे, conservativeism क्या कहता था, तो यूरोप के मामले में कहता था कि देखिए, जो पुराने institution है, कौन सा institution भाई, राजा, राजा है एक institution, एक संस्था है राजा, राजा का पूरा सरकार, जो लोग हैं उनको राजा को पढ़नाम करना चाहिए, राजा पर question नहीं उठाना चाहिए, राजा के हिसाब से राजा जैसा बोले वैसा करना चाहिए, साथ में जो society के institutions हैं, जैसे की church हो गए, चर्च ने कहा कि भईया संडे को आना है, तो आपको आना है, आप चर्च के खिलाब question नहीं उठा सकते हैं, ये एक conservative इचार है, इसी प् ये विचार भी यहाँ पर इसमें included है, साथ में लोगों के पास जो property है बुरहे और साथ में जो family है, family भी preserve होनी चाहिए, आप जो हैं अपनी मर्जी से घर के बाहर जाकर कुछ नहीं कर सकते हैं, family जैसा कहेगी वैसा आपको करना है, तो ये सारे institution को बचाने के लिए, या फ एक चीज समझे, कि मैंने तो बार-बार कह दिया कि जो conservative होते हैं, वो पुराने institution को पुरानी ववस्था को बनाये रखना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर एक चीज समझे, कि यहाँ पर 1815 से पहले किसका rule था, नेपोलियन का rule था, तो नेपोलियन ने बहुत सारे सुधार किय थे, बहुत सारे सुधार जैसे जॉलवेरिन बना दिया, जर्मन स्टेट्स का, और भी बहुत तरीके के सुधार किये थे, लेकिन यह जो conservative थे, इन सभी ने नेपोलियन द्वारा किये गए सुधारों को देखा, तो इनको पता चला कि जब सुधार होता है, तो फाइदा भी होता है, तो इन्होंने समझा कि देखिए, नेपोलियन ने जो सुधार कर दिया, वो कर दिया, हम लोग उसको स्विकार कर लेंगे, लेकिन और जो दूसरे सुधार है, वो हम लोग लागुन नहीं करेंगे, वो हम स्विकार नहीं करेंगे, क्यों भाई, क्योंकि इनको पता चला कि नेपोलियन ने जो सुधार किये हैं, उससे जो मोनार्की है, राजा का पद है, वो काफी पावर्फुल हो जाता है, सरकार के हाथ में काफी ताकत आ जाती है, और सरकार पावर्फुल होती है, टैक्स मिलता है, पैसा मिलता है, तो सरकार ज्यादा ताकत से रूल कर सकती है इस वजह से इन्होंने नेपोलियन द्वारा किये गए सुधारों को खतम नहीं किया वापस नहीं लिया लेकिन आगे कोई भी सुधार करने से मतलब राजी नहीं हुए कि आगे कोई भी सुधार नहीं करेंगे तो यहां पर यहीं कहता कि a modern army and efficient bureaucracy a dynamic economy and abolition of feudalism and serfdom could strengthen the autocratic monarchies of Europe यह लोग समझगा कि भाईया देखो यह जो सुधार नेपोलियन द्वारा किये गए एक अच्छा सेना बनाया एक अच्छा bureaucracy बनाया एकनॉमिक अच्छा किया feudalism खतम किया सर्फडम खतम किया इन सब से राजा के पावर को काफी बल मिलता है इसलिए इन्होंने क्या किसी भी प्रकार का सुधार वापस नहीं लिया जो नेपोलियन सुधार कर दिया था उसको सुधार कर लिया लेकिन दूसरे कोई सुधार नहीं किया उन सब को सुधार करके आगे बढ़ें अब यहां पर हम लोग बात दे हैं 1815 में कि भाई 1815 में क्या हुआ था 1815 में अगर हम लोग बात करें, तो 1815 में ब्रिटेन, रश्या, प्रसा और आस्ट्रिया, इन सब देशों की सेना ने मिलकर निपोलियन को हराया था, तो निपोलियन को हराने के बाद जीता कौन? ये चारो देश जीते? तो ये चारो देश जो थे, इन सब ने 18-15 में अपने representative भेजे, अपने एक प्रकार से leader भेजे, ताकि ये एक प्रकार से नेपोलियन के हारने के बाद यूरोप में क्या होगा, इसकी तैयारी कर सके, समझगा कि भाई जीत गए हैं, यूरोप में अब हमारी चलेगी, हमारे हिस सब चीज होगा, तो इन लोगों ने आगे का plan बनाने के लिए, यहाँ पर किसको भेजा, अपने leaders को भेजा, अब यहाँ पर ये सारे जो leaders थे, चारो देशों के, ये leaders एक प्रकार से मिले कहां पर, मिले आपको आउस्ट्रिया में, जो आउस्ट्रिया के chancellor थे, Duke Metternich, उनके सबहा बुलाई गई थी, जिसको कि क्या कहा गया, Vienna Congress कहा गया, ठीक है, Vienna में बुलाया गया था, इसलिए Vienna Congress कहा गया, ठीक है, अब यहाँ पर जो delegates थे, या फिर जो चारो देशों को leaders थे, इन्हों ने एक प्रकार से आपको तै कि अब आगे क्या करना है, इसी के लिए ये ल क्या है, Treaty of Vienna of 1815, Vienna की संधी, 1815 की Vienna की संधी, अब इन्हों ने क्या किया, इन्हों ने जितने भी changes, नेपोलियन के दौरा, नेपोलियोनिक वार, यानि नेपोलियोनिक वार मतलब कि नेपोलियन जिस समय पूरे यूरोप पर कबजा कर रहा था, तो उसके लिए जितने भी यह लोग मिले थे, तो यहाँ पर इन्हों ने क्या किया, पहला चीज किया, फ्रांस में राजा का शाशन ला दिया, कौन से राजा का शाशन भाई, बर्बन फैमिली का शाशन ला दिया, अब यह बर्बन फैमिली कौन है, जिसको की 1789 में फ्रेंच रिवोलुशन के दौरा हटाया गया था जिस परिवार को वही फैमली का शाशन कहां आ गया फ्रांस में फिर से आ गया ठीक है इसको पावर में फिर से बैठा दिया गया यहाँ पर पावर में यह लोग आ गए आगे कहता है कि फ्रांस लॉष्ट दर टेरिटरीज इठा अंदर निपोलियन निपोलियन के शाशल में फ्रांस की सीमा के बाहर दूसरे जितने भी इलाकों को कबजा किया गया था वो सभी इलाके फ्रांस के कंट्रोल से बाहर हो गए France क्या उन इलाकों पर control नहीं रहा A series of states were set up on the boundaries of France to prevent French expansion in future यहाँ पर कहता है कि France जो था France को, France की सीमा पर कई सारे छोटे-छोटे राज्य बना दिये गए क्यों बना दिये गए? ता कि France जब अगली बार अपना expansion करने की सोचे बगल के राज्य को कबजा करने की सोचे, तो पहले इन छोटे-छोटे राज्यों से उसको डील करना पड़े. तो इसी के कंडिशन पर यहाँ पर नीदरलेंड जो आज आप देश देखते हैं, वो नीदरलेंड इसी तरीके से बना था, which included Belgium was set up in the north and Genoa was added to Piedmont in the south. प्रशा वाज गिवन इंपॉर्टेंट नीव टेरिटरी ओन दे वेस्टन फ्रंटियर्स, वाइल आउस्ट्रिया वाज गिवन दे कंड्रोल ओफ नॉर्डन इटली, बट जर्मन कंफेटरेशन अफ 39 स्टेट यहाँ पर वही चीज हुआ, कि भाई देखो, फ्रांस ने बहुत इलाके कबजा करके रखे थे, उसमें से कुछ इलाके किसने ले लिये, ब्रिटेन ले ले लिये, कुछ प्रशा ने ले लिये, कुछ ऑश्ट्रिया ने ले लिये, अलग अलग इलाकों कबजा कर लिया, लेकिन जो confederation बनाया गया था जर्मन confederation उसको छुआ नहीं गया उसको छेड़चा नहीं किया गया आगे कहता है कि रशिया जो था उसको पॉलेंड का हिस्सा दे दिया गया और साथ में प्रशा को सेक्षनी का हिस्सा दे दिया यह सारे यूरोप की इलाके हैं जो कि इन सब ने आपस में बंदर बांट कर लिये थे यह सारे जो इलाके थे नेपोलियन के कबजे में थे फ्रांस के कबजे में थे लेकिन नेपोलियन हार गया, फ्रांस हार गया, तो इसकी वज़े से क्या हुए, ये सारे इलाके फ्रांस से छीन लिये गए और ये सारे लोगों ने आपस में बाट लिया इन सब को. The main intention was to restore the monarchies that had been overthrown by Napoleon and create a new conservative order in Europe. सर्वेटिसम्स को लागो करना. अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ, यहाँ पर आपको 1815 हो गया, वियना की संधी हो गई, अलग-लग इलाकों में नेपोलियन के द्वारा जो राजा हटाए गय था, उनको वापस से लागो कर दिया, तो इसके बाद यहाँ पर जो सरकारें च शाचन था, यह लोग जो थे, काफी डरते थे, किस बात से डरते थे, कि भाई, जनता हमारे खिलाफ विद्रोह न कर दे, विरोध न कर दे, और यह लोग जो थे, किसी भी प्रकार से क्रिटिसिजम टॉलरेट नहीं करते थे, डिसेंट टॉलरेट नहीं करते थे, और जो भी एक प्रकार से सरकारों के खिलाब बोलता था, उनको एक प्रकार से क्या किया जाता था, या तो जेल में डाल दिया जाता था, या फिर ठीक आने लगा दिया जाता था, समझ गया, मतलब यहाँ पर जो conservative रेजीम जो थे, जो कि 1815 के बाद आये थे, वो क्या थे, एक प्रकार के सासन चलाने के लिए, उन्हों क्या क्या, इस टेप से उठाए, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने जितने भी एक प्रकार से newspaper थे, किताबे छपती थी, सभी पर censorship लागो कर दिया, कि भाई, कुछ भी छापना है, सरकार से पूछ के छापो, सरकार से पूछ के लिखो, सरका एक प्रकार से, पूरी तरीके से censure कर दिया, मतलब कोई भी वेक्ती कहीं भी French Revolution की बात नहीं कर सकता था, सरकारों का विरोध नहीं कर सकता था, और साथ में जो French Revolution का memory था, उसको एक प्रकार से खतम करने की कोशिश की गई, लेकिन उसके वावजूद भी जो लोग थे, उनक conservative order was freedom of the press, इस चीज को लेकर लोग बहुँ जदा विरोध कर रहे थे, कि वहें प्रेस को freedom देना चाहिए, ताकि हम लोग अपनी बात खुल कर कह सके, लेकिन जो conservative regime थे, conservative government थी, वो एक प्रकार से इस चीज के लिए तयार नहीं थी, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस topic से कई सारे question बनते हैं, जिसमें की एक question है, जो कि पिछले सालों में कई बार पुछा गया है, what were the main changes brought by Vienna Congress, Vienna Congress जो है वो बहुत important है, Vienna Congress के द्वारा क्या-क्या changes किये गए, क्या उसका motive था, क्यों वो बनाया गया था, यह सारी चीज़े आपको ध्यान में रखनी है, और इसके अपलावा और भी कई सारे questions है, एक question है liberal nationalism से जो कई बार पुछा गया है, 2020 में यह question आया था, how were the ideals of national unity in early 19th century Europe closely allied to the ideology of liberalism explain, explain four ideals of liberal nationalism in the economic sphere, और साथ में political sphere भी ध्यान रखी गए, यह सारे important questions है, जो कि पूछे जाते हैं, अब इसके साथ हमारे सामने topic है topic number 2.4, यह topic क्या है, the revolutionaries, अब हमने देख लिया, हमने अभी तक क्या समझा, हमने अभी तक समझा कि देखिए, 1789 में क्या हुआ, French revolution हुआ, वहाँ से एक प्रकार से nationalism भावना जो है, वो develop होना शुरू हुआ, उसके बाद वहाँ पर France से ideologies निकल कर बाहर के इलाकों में पहुँची, liberal nationalism develop हुआ, उसके 1815 में क्या हुआ, निपोलियन हार गया, निपोलियन हारने के बाद क्या हुआ, यूरोप में आ गए conservative regime, जो की autocritic थे, जो की censorship लागू करते थे, जो की liberal principles के खिलाफ थे, democracy के खिलाफ थे, ये सारे आ गए, अब यहाँ पर 1815 में जब conservative regime आ गई, यानि कि ऐसी सरकारे आ गई, जो की ताना साथ ही, वो एक प्रकार से, जो ये सरकारे थी, वो liberal principles या फिर आंदोलन वंदोलन को बिल्कुल भी सहन नहीं करती थी, जो भी वेक्ती, revolution की बात करता था, liberal principles की बात करता था, nationalism की बात करता था, इन सभी तरीके के लोगों को एक प्रकार से सजा दिया जाने लग तो जितने भी आपके liberal nationalists थे, या फिर जितने भी Democrats थे, उन सब को underground होना पड़ा, मतलब मतलब छिपना पड़ा, छिपना पड़ा क्यों छिपना पड़ा भाई, क्योंकि conservative सरकारें आ चुकी है यूरोप में, लगबग हर देश में कैसी सरकार है conservative सरकार, जो की अपने सरकार से democracy की बात नहीं सुनना चाहती है, liberal principles की बात नहीं सुनना चाहती है, तो इन चीजों की वज़ा से, कि भाई, पुलिस हर जगा दविश कर रही है, हर व्यक्ति को सजा मिल रहा है, जो की principles की, liberal principles की बात करता है, democracy की, liberalism की बात करता है, इस वज़ा से कई सारे secret societies बनने लगे, मतलब कि लोग छुप-छुप कर meeting करने लगे, छुप-छुप कर बातचीत करने लगे, छुप-छुप कर अपने ideology को spread करने लगे, और secret societies European state में काफी popular हो चुके थे, काफी बड़े अस्तर पर बन रहे थे, ताकि नए revolutionaries को train किया जा सके, नए लोगों को सीखाया जा सके कि भाई, डेमोक्रेसी क्या होती है, लिबरलिजम क्या होता है, नेशनलिजम क्या होता है, और अपने ideas को ये लोग spread कर सके, इस वज़ा से कई सारे secret societies बनने लगे, ठीक है? To be revolutionary at this time meant a commitment to oppose monarchical form that have been established after the Vienna Congress and to fight for liberty and freedom, अगर इस समय में, जिस समय, 1815 के बाद अगर आपको revolutionary होना है, मतलब revolutionary होने का मतलब क्या होता है, 1815 के बाद revolutionary होने का मतलब होता है, कि आप 1815 में जितनी भी सरकारे बनी हैं, Vienna Congress के बाद, उनका आप विरोध करेंगे, और साथ में liberty और freedom के लिए आप fight करेंगे इसके लिए आंदोलन में आप शामिल होंगे तभी आपको revolutionary माना जाएगा आंदोलनकारी माना जाएगा, ठीक है आगे कहता है कि most of these revolutionaries also saw the creation of nation state as a necessary part of this struggle for freedom जो भी लोग, जो भी यूरोप में लोग थे, जो कि liberalism से inspired थे, democracy से inspired थे और nationalism से inspired थे ये सभी लोगों का मानना था कि भाई देखो, nation state बनाना बहुत ही जरूरी है nation state बनेगा, तभी लोगों की जो दुख तकलीफे हैं वो खतम होगी तभी एक प्रकार से जो जनता है उसकी हाथ में ताकत आएगी, और nation state को लेकर ये काफी कटी बद थे, मतलब कि राजा को तो हटाना चाहते थे, डेमोक्रेसी लाना चाहते थे, लेकिन साथ में nation state बनाना चाहते थे, जैसे जैसे जर्मन भासा बोलने वाले इलाकों को मिलाकर जर्मनी देश, इटेलियन भाषा बोलने वाले इलाकों को मिलाकर इटली देश इस प्रकार से नेशन श्टेट बनाना चाहते थे अब यहाँ पर एक खास वेक्ति की बात की जा रही है इस वेक्ति का नाम है जोसेफ मेजनी यह important है बहुत important है इसको ध्यान रखेगा जोसेफ मेजनी के बारे में आपको short notes पूछ सकता है हुआ जोसेफ मेजनी या फिर इन्होंने कौन से groups बनाये थे यह सारी चीज़े आपसे पूछी जा सकती है जोसेफ मेजनी का जन्म हुआ था 1807 में जिनोवा में और यह एक Italian revolutionary थे कहां के थे Italian revolutionary थे ठीक है अब यहाँ पर यह सुरुवात में Carbonary में Secret Society of Carbonary के member बन गए और 24 साल की उम्र में इन्होंने लिवारिया में 1831 में इन्होंने एक अंदोलन किया था revolution किया था उसकी वज़द से इनको exile में भेज दिया गया था exile का मतलब किया होता है मतलब कि देश निकाल दिया गया था कि तुम देश निकलो दूसरा जगह जाके जहां रहना है रहो देश में तुम नहीं रहोगे ठीक है तो यहां पर जोसेप मेजिनी ने दो अंडरग्राउड सोसाइटीज वनाई थी पहला यंग इटली और दूसरा यंग यूरोप एक बर्ण में एक मसीले में दोनों को ध्यान रखिएगा दोनों से कोशन वन माक्स का हाफ माक्स का पूछ देता है इसलिए ध्यान रखिएग Mezzini believed that God had indentated nations to be natural units of mankind. So Italy could not continue to be a patchwork of small states and kingdoms. It had to be forged into a single unified republic within a wider alliance of nations. This unification alone could be the basis of Italian liberty. Following his model, secret societies were set up in Germany, France, Switzerland and Poland. Mezzini's relentless opposition to monarchy and his vision of democratic republic frightened the conservatives. Metternich described him as the most dangerous enemy of our social order. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मेजनी का ये विश्वास था, जो सिर्फ मेजनी का ये विश्वास था, कि देखो भगवान भी चाहते हैं ना, कि हर देश, मतलब हर ग्रूप का, हर सोशल ग्रूप का एक नेशन इस्टेट हो, जैसे इटली भाषा बोलने वाले जो इला नहीं हो सकता है, जनता को उसका अधिकार नहीं मिल सकता है, और इसी वज़ा से यहाँ पर जोसेफ मेजनी जो थे, वो नैशनल यूनिटी के बाद बहुत बढ़ चड़कर करते थे, ठीक है, अब इन ही के आइडिया को फॉलो करके, यूरोप में दूसरे-दूसरे इलाके म उन्होंने इनको, जोसेफ मेजनी को, most dangerous animal of our social order कहा था, यानि हमारी पूरी ववस्था का सबसे बड़ा दुस्मन कहा था, ठीक है, अब इसके बाद हमारे सामने है topic number 3, topic number 3 क्या है, the age of revolutions, 1832-1848, अब यहाँ पर देखें समझें, 1815 में क्या हुआ, 1815 में conservative regime आ गए, मतलब कि Napoleon हार गया, Napoleon हारने के बाद जो चार देश जीते, उन्होंने Napoleon द्वारा जितने changes किये गये थे, उन्हों सब को हटा दिया, वापस जितने राजाक को हटाया गया था Napoleon द्वारा, उनको वापस से ला दिया, और यहाँ पर आ गया Europe में conservative regime, उसके बाद क्या हुआ, जितने भी आ एक प्रकार से बड़े अस्तर पर आपका आंदोलन हुआ था, या फिर बड़े अस्तर पर हम कह सकते हैं कि revolution हुआ था, जो कि एक प्रकार का successful revolution था, तो इसी revolution के बारे में यहाँ पर हम पढ़ेंगे, और 1830 से लेकर 1848 के बीच में कई सारे revolution हुए थे, उन सब की हम यहाँ पर nationalism came to be increasingly associated with revolution in many reasons of Europe, such as Italian and German states, provinces of Ottoman Empire, Ireland and Poland, तो यहाँ पर यही चीज़ कहता है जो कि पिछले topic में हमने बात की, यानि कि जैसे जैसे conservative government, conservative regime powerful हो रहे थे, वो पूरे इलाके पर पूरे अपने छेतर पर control स्थापित कर रहे थे, लोगों के उपर censorship लागों कर रहे थे, वैसे वैसे ज इसको आप revolution के साथ जोड़ कर देखा जाने लगा, मतलब कि आप अगर liberalism believe करते हैं, nationalism believe करते हैं, तो आप revolution में participate करेंगे, और जो लोग revolution में participate कर रहे थे, उसमें से maximum 99.9% लोग जो थे, वो liberalism और nationalism के ideology से भी जुड़े हुए थे, समझ गया? तो यहाँ पर आगे दिख पढ़ें, तो आगे कहता है कि these revolutions were led by liberal nationalists belonging to the educated middle class, elite, among whom were professors, school teachers, clerks and members of the commercial middle class. तो यह जो revolution हो रहे थे, कई सारे इलाकों में, मतलब चाहे वो German state हो, Italian state हो, कोई भी इलाका है, वहाँ पर जो revolution हो रहा था, वो educated middle class के दौरा किया जा रहा था, जो की एक प्रकार से liberalism और nationalism के ideology में belief करते थे, समझ गया? तो इन ही ideology वाले लोग जो थे, वो आपके revolution में participate कर रहे थे. अब यहाँ पर देखें, तो हमने समझा कि 1815 में क्या हुआ था, conservative सरकारे आई थी Napoleon के हारने के बाद. लेकिन उसके बाद एक बहुत बड़ा जो आंदोलन हुआ था, वो हुआ था July 1830 में. और July 1830 में होने की revolution आपको पढ़ने को मिले, तो समझ लीजिएगा कि July 1830 में जो France में revolution हुआ था, उसी की बात यहाँ पर की जा रही है. तो यहाँ पर यही चीज़ कहता है, कि the first approval took place in France in July 1830. The Burban kings, who had been restored to power during the conservative reaction after 1815, were now overthrown by liberal revolutionaries, who installed a constitutional monarchy with Louis Philip at its head. यहाँ पर यही चीज़ हुआ. क्या हुआ? 1830 में revolution हुआ. Revolution के दौरान क्या हुआ? जो liberal nationalist थे, उन्होंने जो monarchy थी उसको खतम कर दी, खतम एक प्रकार से नहीं की, लेकिन monarchy के power को कम कर दिया, और यहाँ पर France में लागू कर दिया क्या? constitutional monarchy. constitutional monarchy क्या होता है भाई? constitutional monarchy का मत मतलब होता है कि राजा तो होगा देश में, लेकिन राजा अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं करेगा. राजा समिधान के हिसाब से चलेगा, constitution के हिसाब से चलेगा, उसके उपर constitution का control होगा, parliament का control होगा, मतलब राजा अपनी मर्जी से काम नहीं कर सकता है. समझ गया? और पर एक statement है, जो कि बहुत important statement है, जो कि question के रूप में भी पूछा जाता है, कि when France sneezes, the rest of Europe catches cold, ये किस ने कहा था, तो ये कहा गया था, Austrian Chancellor Duke Maternik के द्वारा, तो देखें, जब July revolution हुआ, यानि कि France में जब एक revolution हुआ, जिसमें कि constitutional monarchy ला दी गई France में, उसका असर पड़ा, कहां पर बगल में था Netherlands, Netherlands पर भी असर पड़ा, अब जो Netherlands था उस समय का, Netherlands में आज का Belgium भी शामिल था, समझ गया, तो वहां पर असर ये पड़ा, जो आज का Belgium का राजधानी Brussels है, Brussels में भी एक आंदोलन हो गया, और Brussels में आंदोलन होने की वज़ा से, जो United Kingdom of Netherlands था, जिसमें कि Belgium भी शाम गया, मतलब Belgium में एक आजाद देश हो गया, Netherlands से अलग हो गया, ये किसका असर था, France में जो revolution हुआ उसका असर था, और उस पर ये चीश बिलकुल सही बैठती है, जो की Duke Metternich ने कही थी, अब यहाँ पर आगे बढ़ें तो आगे एक event के बारे में आपको समझना है, पढ़ना तो यहाँ पर अगर आप देखें, तो अगर आप नक्षे को देखते हैं, तो नक्षा देखने पर आपको पता चलेगा कि जो Greece है, वो 15th century से ही, ग्रीस कहा है भाई, ग्रीस आपको यहाँ पर है, यहाँ ग्रीस है, यह ग्रीस 15th century से ही Ottoman Empire के control में है, अब Ottoman Empire क्या है, एक Muslim Empire है और ग्रीस क्या है, एक Christian country है, तो यहाँ पर यह religion वाला भी angle आता है, और भी बहुत सारी चीज़े आती है, तो यहाँ पर Greek War of Independence जो थिया, उसकी वज़ा से भी Europe में बहुत ज़्यादा nationalism की भावना को बल मिला, कैसी मिला, आईए ज़रा सा पढ़ते हैं, समझते हैं, तो कहता कि अवेंगा एंबनाइच नहीं अचालिस्त फिलिग अंग एज़ुक एड़ ऐस ग्रीक एंड़िदेंटेंस, घिक है, ग्रीस है, ग्रीस है उप्ट अटमन इंपर प्री इस फिफिटेंट्गी से इंचूरी, तो इस पर प्री नहीं इस पर्फूर्व इस पर आप्र प्री Greeks which began in 1821. Nationalists in Greece got support from other Greeks living in exile and also from many western Europeans who had sympathies for ancient Greek culture. Poets and artists lauded Greece as the cradle of European civilization and mobilized public opinion to support its struggle against a Muslim empire. तो यहाँ पर क्या हुआ कि Greek War of Independence की वज़ा से यूरोप में nationalism की भावना बहुत बढ़ी. क्यों बढ़ी भाई? ग्रीस में ऐसा क्या था? ग्रीस क्यों खास था? तो ग्रीस खास इसलिए था क्योंकि ग्रीस को यहाँ पर देखिए Cradle of European Civilization कहा जाता है. मतलब European Civilization का पालना. मतलब जहां से ग्रीस से ही आज जो यूरोप का Civilization है वो ग्रीस से ही निकला है. और इसलिए यूरोप के बहुत सारे लोग जो थे वो एक प्रकार से ग्रीस से सिंपैथी रखते थे. कि हाँ भाई ग्रीस आजाद होना चाहिए क्योंकि वही से हमारी सम्हता की शुरुआत हुई है. उसके अलावा एक और कारण मैंने बताया कि भाई ग्रीस एक क्या था? Christian country था और वहाँ पर एक Muslim Empire का रूल था. उसकी वज़ास से यहाँ पर बहुत सारे लोग इस वज़ास से भी ग्रीस को सपोर्ट कर रहे थे. अब यहाँ पर आगे देखें तो आगे कहता है कि 1821 में Greek War of Independence शुरू हुई थी. मतलब देश के आजादी के लिए लड़ाई शुरू हुई थी. पूरे यूरोप से सपोर्ट मिलने लगा. ग्रीस के जो लोग बाहर दूसरे इलाके में रहते थे वो लोग भी सपोर्ट करने लगे. यूरोप के आम लोग भी सपोर्ट करने लगे. बहुत सारे लोग तो इस तरह से सपोर्ट करने लगे कि वो पैसे जमा करके खुद Greece जाते थे और खुरूग खुद से Greece में एक प्रकार से independence के लिए लड़ाई लड़ते थे जैसे उदारन के लिए Lord Byron के बारे में बताया गया है जो कि एक English poet थे ये question पूषता है One Marks में ध्यान रखे गा कि Lord Byron कहा के थे English poet थे मतलब England के थे ठीक है अब यहाँ पर इनकी मौत कब हुई थी 1824 में मौत हुई थी और अंत में आगे चल कर एक treaty sign की गए जिसका नाम था Treaty of Constantinople of 1832 recognized Greece as independent nation ये भी question पूषता है कि कौन सा treaty की वज़ा से Greece को एक independence nation बना गया treaty of Constantinople कब sign हुआ था 1832 में sign हुआ था ये सारे points भी आप ध्यान रखेगा अब इसके बाद यहाँ पर हमारे सामने topic है topic number 3.1 3.1 topic क्या है the romantic imagination and national feeling अब यहाँ पर एक बात समझेए अभी तक जो हमने nationalism की बात की हमने एक प्रकार से national feeling, national देशभक्ती की भावना की बात की वहाँ पर हम क्या focus कर रहे थे हम focus कर रहे थे लोगों के अधिकारों के बारे में लोगों को क्या फायदा होगा इसके बारे में कि भाई liberty होनी चाहिए equality होनी चाहिए हमारे पास democracy होनी चाहिए freedom होनी चाहिए freedom of एक प्रकार से expression होना चाहिए censorship नहीं होनी चाहिए इस प्रकार की चीज़े बात कर रहे थे मुझे क्या फायदा है तुम्हे क्या फायदा है ये बात हो रहा था लेकिन यहाँ पर जब romantic imagination की बात होती है यहाँ पर इस topic में हम समझेंगे कि यहाँ पर love, प्यार, attachment इस प्रकार के भावना जो होते है ना उसकी बात यहाँ पर की जाएगी देश के बारे में आईए समझते हैं कि romantic imagination में और national feeling में किस प्रकार से जुडाओ है इसका क्या असर पड़ा, nationalism के उपर यह समझते हैं तो कहता है कि the development of nationalism did not come about only through wars and territorial expansion culture played an important role in creating the idea of the nation art and poetry stories and music helped express and shape nationalist feeling अब यहाँ पर एक बहुत ही important question पूछता है question यह है, यह पूछा गया है previous year में how did culture play an important role in creating the idea of nation explain in the context of European romanticism of 19th century यह आपको explain करना है, कैसे भाई, कैसे तो culture बहुत important role अदा करता है, कैसे तो आगे उधारण में बताऊंगा उसको आप एक प्रकार से explain करके लिख सकते हैं तो दिखे, culture में क्या आता है, culture में किस चीज़ की हम यहाँ पर बात कर रहें culture में generally हम बात करते हैं, जो हम आपस में society में एक प्रकार से activities करते हैं जैसे कि आप लोक गीतों की बात कर लें, जैसे यहाँ पर poetry की भी बात की गई है, stories की बात की गई है, music की बात की गई है, art की बात की गई है कि हर जगह पे आप देश को include करें जैसे कि आप देशभक्ती की भावना आपके अंदर कैसे आई है आपने देशभक्ती फिल्में देखी होंगी आपने देशभक्ती गीत सुने होंगे कविताएं पढ़ी होंगी लोग अपनी भावनाओं को व्यक्त करते होंगे आप ये नहीं बात करते हैं कि मेरे देश के समिधान ने मुझे अधिकार दिया है, इसलिए मैं जाकर देश के लिए कुछ करूँगा, नहीं, ये बात आप नहीं करते हैं, आप बोलते हैं कि मैं देश से प्रेम करता हूँ, ये मेरा देश से, मैं इस देश के लिए कुछ भी देने के लिए तयार हूँ, करने के लिए तयार हूँ, आप यह नहीं देखते हैं, कि देश मुझे क्या दिया, नहीं, वो नहीं देखते हैं, आप अपनी भावना की बात करते हैं, तो यह जो भावना के उपर focus है, लोगों की emotions को touch करने की बात होती है, यह आपको romanticism में होती है ठीक है तो यहाँ पर romanticism को अगर हम एक प्रकार से देखे तो यहाँ पर यह क्या है एक प्रकार का cultural movement है जो की एक प्रकार से चाहता है कि जो nationalist sentiment है उसको develop किया जाए एक खास तरीके से खास तरीके से कैसे भाई तो अभी तक जो nationalism की हम बात कर रहे थे उ हमारा बिजनेस अच्छा develop होने लगेगा हमको अधिकार मिल जाएगा right मिल जाएगा हमको voting अधिकार मिल जाएगा हमको equality मिलेगा freedom मिलेगा नहीं उन चीजों की बात नहीं करेंगे हम बलकि emotion की बात करेंगे समझ गया romantic artist and poets generally criticize the glorification of reason and science and focus instead on emotions, intuition and mystical feelings जो romantic artists थे, जो इस प्रकार की भावना में believe करते थे, romanticism में believe करते थे, वो reasoning, logic, science, इन चीजों से बोलते थे कि ना इसका कोई काम नहीं, इसको दुर रखो. तुम किस चीज़ पर focus करो? लोगों की emotion पर focus करो, intuition पर focus करो, mystical feeling के उपर focus करो. Their effort was to create a sense of a shared collective heritage, a common cultural past and basis as the basis of nation. वतलब इनका कहना था, जो romanticism में believe करते थे, इस प्रकार के ideology में believe करने वाले जो poet artists थे, इनका कहना था कि देखो भाई, तुम अगर logic लेके चलोगे, तुम अगर reasoning लेके चलोगे, तुम एक प्रकार से बात करोगे कि क्या फायदा हुआ, क्या नुक्सान हुआ, तो उससे तुम एक common culture, common heritage, common history बना कर नहीं बना सकते हो, तुमको अगर एक collective identity बनानी है, तुमको एक common heritage create करना है, common history create करना है, collective identity बनानी है, तो उसके लिए तुमको emotion, intuition और mystical feeling का सहरा लेना होगा, मतलब जो एक प्रकार से emotion होता है, लगाव होता है, एक भावना होती है लोगों, उसके आधार पर ही तुम common culture, common heritage, common history create कर सकते हो, समझ गया, अब यहाँ पर देखिए, ये एक प्रकार का thought हुआ, एक प्रकार के लोगो German philosopher Johann Gottfried Herder claimed that true German culture was to be discovered among the common people, यानि जो real German culture है, जो ये क्या थे, ये German philosopher थे, और इन्होंने कहा कि अगर आपको real German culture देखना है, तो आप आम जनता के बीच में जाईए, आम जनता के बीच में जाईएगा, तब आपको एक प्रकार से पता चलेगा, जिसको इन्होंने क्या कहा, दा folk poetry and folk dances that the true spirit of the nation was popularized, यानि कि क्या, यानि कि भाई, folk song, folk poetry और folk dances की मदद से ही, आप एक nation के idea को popularize कर सकते हैं, उसको फैला सकते हैं, उसको लोगों तक पहुंचा सकते हैं, So, collecting and recording these forms of folk culture was essential to the project of nation building, इसलिए हमें देश में अलग-अलग इलाकों में घूमना चाहिए, folk culture को collect करना चाहिए, folk song को, folk poem को collect करना चाहिए, ताकि हम national building में उसका सहारा ले सकें, अब यहाँ पर आगे कहता है, कि the emphasis on vernacular languages and the collection of local folklore was not just to recover an ancient national spirit, but also to carry the modern nationalist message to a larger audience who were mostly illiterate. याने कि यहाँ पर यह कहते हैं, कि देखिए, अगर हम देश में folk lore को, folk culture को collect करते हैं, उसको एक प्रकार से देश में फैलाते हैं, उसके उपर जोर देते हैं, उसका यह मतलम नहीं है कि हम पुराने feelings को जागाने के लिए यह सारी चीज़े करने नहीं. यहाँ पर हमारा मकसद यह भी है कि हम एक प्रकार से जो आज का nationalist feeling है, nationalist message है, उसको लोगों तक आम जनता तक पहुँचा सकें, ऐसे लोगों तक पहुचा सकें, जो कि illiterate हैं, जो कि आज समाज में क्या हो रहा है, उसको news paper से नहीं पढ़ सकतें, उसके बारे में जानकारी न ज्यादा सही है ताकि उनके मन में देशभक्ती की भावना जगाईश जा सकें, इस वाज इस पेसली सो इन केस ऑफ पॉलेंड, विच हैड बिन पार्टिशंड अट एंड एंड एंटीन सेंचूरी, बाइड ग्रेट पावर्स रशिया, प्रसा और आस्ट्रिया, इवें दो पॉलेंड no longer existed as an independent territory, national feeling were kept alive through music and language. अब यहाँ पर देखिए, आपको उधारन दिया गया है पॉलेंड का, कि भाई पॉलेंड जो है, वहाँ पर किस प्रकार से दिशभक्ती की भावना को nationalist feeling को जिन्दा रखा गया, क्योंकि आपने देखा कि जब 1815 में वहाँ पर क्या हुआ पॉलेंड की हार हुई थी, उसके बाद पॉलेंड को बटवारा करके कुछ हिस्सा रसिया ने कबजा कर लिया, कुछ हिस्सा प्रशा ने कबजा कर लिया, इस प्रकार से पॉलेंड जो था वो एक आजाद देश नहीं था, उसके कई तुकड़े कर दिये गए, अलग-लग द इसको समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि यहाँ पर question काफी important बनता है पॉलेंड से कि यहाँ पर एक बताईए उदाहरण कि किस प्रकार से language जो है या फिर music जो है nationalist feeling को जिन्दा रखने में मदद करता है या फिर उसको बढ़ाने में मदद करता है तो आप यहाँ से point बना सकते या फिर यहाँ पर एक नाम है केरोल कुर्लपिंसकी इनका भी नाम से भी question पूछ देगा ठीक है अब यहाँ पर देखिए केरोल कुर्पिंसकी जो थे वो क्या थे एक opera singer थे opera में काम करते थे ठीक है अब इन्हों ने national struggle को एक प्रकार से जिन्दा रखा या फिर उसको बढ़ाया अपने opera और अपने music की मदद से इन्हों ने क्या-क्या fog dance को जैसे की polonese जो है या फिर mazorica जो है इसको nationalist symbol के रूप में बढ़ाया यानि कि ये एक परकार से गाने की मदद से अपने देशभक्ती भावना को propagate करते थे लोगों के बीच में उसको पहुंचाते थे nationalist feeling को जिन्दा रखते थे इसके बाद यहाँ पर अब बात करते हैं language की कि language को किस प्रकार से इस्तमाल किया nationalist feeling को बढ़ाने में या फिर उसको जिन्दा रखने में या फिर propagate करने में तो यहाँ पर कहता कि language 2 played an important role in developing nationalist sentiment after Russian occupation the Polish language was forced out of schools and the Russian language was imposed everywhere जब रशिया ने पॉलिंड के इलाखे पर कबजा किया तो वहाँ पर Polish language को खतम कर दिया गया और वहाँ पर सभी जगों पर Russian language पढ़ाया जाने लगा in 1831 an armed rebellion against Russian rule took place in which which was ultimately crushed 1831 में एक revolution हुआ armed revolution लेकिन उसको crush कर दिया गया खतम कर दिया गया इसके बाद कई जो members थे clergy के पॉलेंड में उन्होंने language को इस्तमाल करना शुरू कर दिया national resistance के लिए मतलब कि जो पॉलेंड है वहाँ पर जो लोग थे वो एक प्रकार से Polish language जबरजस्ती जोर जबरजस्ती में बोलने लगे कि देखो भाई हम Polish language क्यों बोल रहे हैं क्योंकि हम अपने देश से प्रेम करते हैं देश भक्ती भावना हमारे अंदर है समझगा? तो यहाँ पर जो लोग थे चाहे वो चर्च के लोग हो या फिराम जनता हो इसकूल हो कहीं भी हो लोग protest के रूप में अपना Polish language का इस्तमाल करते थे और Russians को ये चीज बिलकुल पशन नहीं आता था जो भी लोग एक प्रकार से Russian नहीं बोलते थे, Polish बोलते थे और अगर उनको पकड़ दिया जाता था, तो उनको या तो जेल में डाल दिया जाता था या फिर Siberia भेज दिया जाता था, अब Siberia क्या है वाई, Siberia रशिया का इक इलाका है जो की बिलकुल बहुत ही ठंडा इलाका है, वहाँ पर minus 50 के आसपर टिंपरेचर रहता है ठंडी के दिनों में समझ गए, वैसे इलाके में भेज दिया जाता था, तो यहाँ पर जो polish language है, वो एक प्रकार से struggle का symbol बन गया यानि की एक nationalist feeling का symbol बन गया, Russian dominance के खिलाफ उसको oppose करने के लिए अब इसके बाद हमारे सामने है topic, topic number 3.2, 3.2 topic क्या है, यह है hunger, hardship and popular revolt तो यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर एक प्रकार से 1848 के जो revolt हैं, उसकी बात करने वाले हैं, 1830 के revolt को हमने पढ़ लिया, nationalist feeling यानि की romanticism को हमने एक प्रकार से पढ़ लिया, अब 1848 में क्या situation था, क्या हो रहा था, वो चीज़ ज़रा सा पढ़ते हैं, तो यहाँ पर कहता है कि the 1830s were years of great economic hardship in Europe, 1830s का जो समय था, वो बहुत ही economic hardship का समय था पूरे यूरोप के लिए, अब यहाँ से आपको question बनता है, question बनता है कि the decade of 1830 had brought great economic hardship in Europe, support the statement, कि भाई, 1830 में economic hardship था यूरोप में, इस statement को support कीजिए, आपके पास क्या valid points है, तो यहाँ देखिए, तो यहाँ पर क्या लिखिएगा, पहला point कि भाई, population में बहुत increase था, क्यों भाई, तो यहाँ पर कहता है कि the first half of 19th century saw an enormous increase in population all over Europe, पूरे यूरोप में population बहुत grow कर गई थी, यहाँ पर क्या हुआ, जो छोटे छोटी फैक्ट्रियां थी, जहाँ पर कम संख्या में मजदूर मिलकर कुछ उत्पादन करते थे, उनको बहुत नुकसान झिलना पड़ता था, क्योंकि इंग्लैंड में industrialization हो गया था, और वहाँ से बहुत सारे समान इंपोर्ट हो रहे थे, कहाँ पर, इंपोर्ट हो रहे थे, यूरोप में, और इनका समान बिकता नहीं था, वहाँ से सस्ते सस्ती आते थे, लोग उनको खरीते थे, This was especially so in the textile production, which was carried out mainly in homes or in small workshop, and was only partly mechanized, in those regions of Europe where the aristocracy still enjoyed power, peasants struggled under the burden of feudal dues and obligation. जहाँ पर अभी भी जो aristocracy थी, power में थी, यूरोप के जैसे इस्टर्न यूरोप, इस्टर्न यूरोप आपको नक्सा दिमाग में आ रहा होगा, मैंने अभी दिखाये था, इस्टर्न यूरोप में aristocracy अभी भी power में थी, वहाँ पर किसानों को भारी तकलीफ था, क्योंकि व फसल खराब हो जाती न, तो जिन्दगी जीना मुस्किल हो जाता था, ऐसी स्थिती हो जाती थी यूरोप में, तो यहाँ से आप बता सकते हैं कि 1830 में आपको क्यों यूरोप का situation economic हालत बहुत ही जादा खराब था, अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, 1848 के उपर आते हैं, 1848 के बारे में कहता है कि the year 1848 was one such year, 1848 ऐसा ही एक साल था, जिस साल फसल खराब हो गई थी, जिस साल पूरा situation खराब था, food shortage and widespread unemployment brought the population of Paris out on roads, यहाँ पर क्या हुआ, food prices बढ़ गए, फ्रांस में, Paris में food prices बढ़ गए, इसके साथ ही बहुत जदा unemployment थी, क्यों unemployment थी, यह अभी आप सडकों पर आ गए Paris में, आंदोलन करने के लिए, और इसके साथ ही सडकों पर आने की वज़ा से, यहाँ पर शहर में barricades लगा दिये गए, लुई फिलिप जो था, उसको भागना पड़ा कि भाई, जान बचा के भागो यहाँ से नहीं, तो हमारी हालत खराब हो जाएगी, अब यहाँ पर देखे 1848 का revolution का तस्वीर आप यहाँ पर देख सकते हैं, अब यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर जो national assembly थी, जो की 1830 में ही क्या हुआ था, constitutional monarchy बन गई थी, तो यहाँ पर national assembly ने 1848 में क्या किया, यहाँ पर France को एक republic घुशित कर दिया, मतलब कि राजा के post को खतम कर दिया, देश को republic घुशित कर दिया, साथ में पूरे देश में सभी adult males जो थे, सभी मर्दों को, औरतों को नहीं, सभी मर्दों को जिनकी उम्र 21 साल से उपर है, उन सभी को vote देने का अधिकार दे दिया, साथ में guarantee, right to work एक प्रकार से दिया गया लोगों को, national workshop बनाए गया, republic बन गया, France Republic बन गया, लोगों को voting अधिकार मिल गया, ये सारी चीज़े हो गई, अब यहाँ पर एक revolution और बात की गई है, वो है 1845 के revolution की, लेकिन ये revolution कहीं और हुआ था, France में आपको Paris में नहीं हुआ था, France में हुआ था, Paris में नहीं हुआ था, कहता है कि आपका 1845 मे weavers, Cilicia में, उन्होंने contractors के खिलाफ revolt किया था, जो की इन मजदूरों को, इन weavers को raw material supply करते थे, और उनको order देते थे कि भाई, कितना समान बनाना है, 100 किलो दे दिया, बोल दिया कि इस 100 किलो रूई का क्या करो, धागा बना दो, या फिर इसका कपड़ा बना दो, ठीक है, अब यहाँ पर देखे क्या हुआ, यहाँ पर problem ये था, कि जो ये workers थे, वीवर्स थे, इनको काम तो मिल रहा था, लेकिन जो contractors थे, उन्होंने काम का जो वेतन था न, वेतन कम कर दिया, मतलब कि 100 किलो रूई का धागा बनाने का पहले वेतन 100 रुपया था न, तो अब 50 रु उन्होंने अपना situation बताया कि कैसा उन्होंने देखा, कि cotton weaving जो है, वो बहुत बड़ा occupation है, यहाँ पर जो मजदूर है, उनकी हालत खराब है, उनको नौकरी के जरूरत है, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर एक प्रकार से वेतन वगेरा कम कर दिया जा रहा है, य पेर्स में आगे बढ़े, और वो कहा गये, contractors के पास गये, ताकि वो अपने वेतन बढ़ाने की demand कर सके, और उनको बहुत ज़्यादा threats बगरा दिया आगया, बहुत धमकाया आगया, कि नहीं तुम्हारा वेतन नहीं बढ़ेगा, यह सारी बाते, और इसके बाद क्या हुआ बहुत बड़ी संख्याम, उनमें से जो लोग थे, वो एक प्रकार से घर में चले गए, और जितने सीसे बगरा सब चीजे तोड़ दी, हमला कर दिया, घर के उपर, और इसके साथ ही storehouse में हमला कर दिया, supplies को कबजा कर लिया, मतलब जो कपड़े, तैयार कपड़े थे, उनक revolution की बात करते हैं, यह revolution फ्रांस में नहीं हुआ था, कहीं और हुआ था, कहां हुआ था भाई, Frankfurt में, Germany में, ठीकर, यहां पर इस revolution में एक और चीज़ा लग था, क्या लग था, कि देखे, अभी जो पिछला revolution हमने देखा, 1830 का revolution, वो जो revolution था, वो गरीब लोगों के द्वारा किया गया था, यानि जो पूर लोग थे उनके द्वारा किया गया था, लेकिन यह जो revolution हम पढ़ रहे हैं, यहां पर 1848 में, जो revolution हुआ था, Frankfurt revolution, उसमें क्या था, उसमें यह revolution किया गया था, educated middle class के द्वारा, यानि कि जो liberals थे उनके द्वारा यह revolution किया गया था, समझ गया, त nominated class was underway. तो दिखें, जिस समय हमने बात की फरांस में 1848 में revolution हुआ, उस समय ऐसा नहीं था कि सिर्फ फरांस में revolution हो रहा था, न 시간이 उसके अलावा, युरोप के दूसरे देसों में भी revolution हो रहा था, क्यों? क्योंकि युरोप के दूसरे देसों में भी हालत खराब student, सभी लोग अंदुलन कर रहे थे, तो इसके साथ साथ, जो educated middle class के लोग थे, जो कि business person थे, नौगरी पेशा लोग थे, वो भी अम आंदुलन साथ में चला रहे थे, इनका अंदुलन और गरीबो का अंदुलन में फर्क था, ख्या फर्क था भाई? जो गरीबों का अंदोलन था वो अंदोलन मेंली था महंगाई को लेकर बेरुजगारी को लेकर इस प्रकार के प्रॉब्लेम थे उनको लेकर लेकिन जो मिडिल क्लास का अंदोलन था ये अंदोलन मेंली था किस चीज़ को लेकर कि हमारे देश में पार्लियमेंट आ जाए, हमारे देश में समीधान आ जाए, हमारे देश में और डेमोक्रेसी आ जाए, ये इस तरीके के चीजों को लेकर समझ गया, तो देखिए फरवरी 1848 में जो हमने revolution देखा कि France में revolution हुआ, वहाँ पर क्या change आया, वहाँ पर मोनार्की खतम हो गई, वहाँ पर republic आ गया, देश क्या बन गया, republic nation बन गया, France ठीक है, और वहाँ पर universal male suffrage दे दिया गया, यानि सभी मर्दों को vote का अधिकार दे दिया गया, महिलाओं को नहीं दिया गया था, ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम देखें, तो यहाँ पर यूरोप के इसके अलावा जो ओस्ट्रोहंगरी इंपायर के जो लोग थे, ये सभी लोग जो थे न, ये एक प्रकार से आंदोलन में शामिल थे, कैसे लोग, educated middle class के लोग, किस प्रकार के आंदोलन में, आयसे आंदोलन में, इनका demand था कि हमारे देश में constitution आ जाए, constitution से सरकार चले, हमार देश का national unification हो जाए, और साथ में हमारे देश में parliament आ जाए, democracy आ जाए, ये सारी चीज़े आ जाए, इस प्रकार के आंदोलन में लोग शामिल थे, कौन से लोग सामिल थे, भाई, जो middle class के educated, middle class के liberal लोग थे, वो शामिल थे, ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, ये जो थे, educated थे, इनको सारी दुनिया के बारे में पता था कि भाई, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, तो इन्हों ने देखा कि भाई, देखो, पूरे यूरोप की हलत खराब है, पूरे यूरोप में सभी लोग तकलीफ में हैं, और पूरे यूरोप में आंदोलन भी चल रह समझ गए तो यही कहता है कि इस आधार पर इन प्रिंसपल्स के आधार पर हम देश बनाने पाएंगे अगर हम इन आंदोलन के साथ जूड़कर अपना भी आंदोलन बढ़ाती हैं आगे तो अब यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं जर्मनी की जर्मनी मतलब जर्मनी देश उस्ता में नहीं बना था जर्मन रीजन की हम लोग बात करने वाले हैं जर्मन भाषा बोलने वाले रीजन के ठीक है तो कहता कि यहाँ पर जर्मन रीजन के जितने भी पॉलिटिकल पाटीज थे पॉलिटिकल असोसियेशन थे जिसमें मिटल क्लास प्रोफेशनल वगरा सामिल थे जिनकों की बहुत अच्छे से इन चीज़ों के बारे में आइडिया थी नॉलेज थी लिवरल आइडिलोजी को यह फॉलो करते थे इन लोगों ने क्या किया फ्रैंकफर्ट में एक मिटिंग बुलाई किसकी मिटिंग बुलाई जर्मन रीजन के जितने भी पॉलिटिकल असोसियेशन थे उन सब की मिटिंग बुलाई फ्रैंकफर्ट में यह बैठे और इन्हों ने तै कि यह लोग क्या करेंगे एक All German National Assembly के लिए वोटिंग करेंगे कि भाई पूरा जर्मन जो पूरा इलाका है जहां पर अलग अलग राजा अलग अलग इलाके पर साशन करते हैं उन सब को मिलाकर एक देश बनाया जाए और उसका Assembly कहा होगा यह लोग बनेंगे यह लोग वोटिंग करके Assembly बनाएंगे ठीक है 18 माई 1848 18 माई 1848 को इन्हों ने वोटिंग किया और कितने Elected Representative चुने 831 Elected Representative चुने और इन्हों ने इन 831 Elected Representative का एक मार्च निकाला प्रोसेशन निकाला और इन्हों ने जाकर एक बनाया Frankfurt Parliament Frankfurt Parliament बनाया बोला कि भाई देखो यह हमारा Parliament बन गया यह All German National Assembly है मतलब जर्मन भासा बोलने वाले जितने भी लाके है ना उन सब का यह Assembly है National Assembly है ठीक है अब यहाँ पर यह Frankfurt Parliament कहां बैठी थी यह Frankfurt Parliament बैठी थी Church of St. Paul में यह नाम रियाद रखेगा कि Frankfurt Parliament कहां होस्ट की गई थी St. Paul Church में ठीक है अब इन्हों ने क्या किया इन्हों ने Constitution बनाया जर्मन नेशन के लिए और इन्हों ने तै किया कि हमारा जो यह Constitution होगा हमारा यह जर्मन देश बनेगा जर्मनी देश बनेगा इसका हेड कौन होगा इसका हेड एक राजा होगा जो कि Parliament का subject होगा मतलब कि राजा होगा पूरे देश का हेड लेकिन राजा अपनी मर्जी से काम नहीं करेगा राजा Constitution के हिसाब से करेगा सम्मिधान के हिसाब से काम करेगा ऐसा इन्होंने Constitution बनाया जब ये Constitution तयार कर लिया गया तो ये लोग इस Constitution को लेकर पहुँचे किसके पास ये पहुँचे फ्रेडरिक विलियम फोर्थ के पास जो कि प्रसा के किंग थे उनके पास पहुँचे और बताया कि देखे भाईया आप जो हैं प्रसा के राजा है लेकिन चलिए आपको हम लोग क्या करते हैं पूरे जर्मनी का राजा बना देते हैं लेकिन आप पूरे जर्मनी के राजा तो बन जाइएगा लेकिन आप अपनी मर्जी से राजा नहीं बनियेगा बलकि मोनार्की जो होगी वो Constitution के हिसाब से चलेगी यानि जो Frederick William 4 है वो Constitution के हिसाब से चलेगे Parliament के हिसाब से चलेगे और इस हिसाब से आपको काम करना होगा तो यहाँ पर क्या हुआ यहाँ पर Frederick William 4 ने reject कर दिया बोलागे ना हमको नहीं चाहिए हम भाई प्रसा के राजा हम भले ही तुम बना रहे हैं हमको जर्मनी का राजा लेकिन फिर बोलोगे कि हम अपने मर्जी से कामे नहीं कर सकते हैं तो फिर राजा का है का तो इसलिए इसने क्या किया reject कर दिया अब यहाँ पर reject करने के बाद क्या किया गया इन्हों ने यानि फ्रेडरिक विलियम फोर ने जाकर उन सभी राजाओं के साथ संधी कर ली कि वह देखो जर्मनी इलाके की जितने भी छोटे छोटे राजा थे उन सबके साथ मिलकर इसका विरोध करना शुरू कर दिया और साथ में यहाँ पर जो पारलियमेंट थी उसको एक प्रकार से dissolve कर दिया गया सेना भूलाकर इस सेंट पाल चर्च में पारलियमेंट को dissolve कर दिया गया अब इसका सिर्फ यह रीजन नहीं है कि राजा लोग विरोध में थे इसका एक और रीजन है कि जो आम जनता थी, यानि जो गरीब लोग थे, आम किसान लोग थे, जो मजदूर लोग थे, जो बिरोजगार लोग थे, वो भी इसका विरोध करने लगे. इस Parliament का, सेंट पॉल चर्च में जो फ्रैंकफर्ट Parliament का उसको विरोध करने लगे. क्यों भाई वो लोग क्यों विरोध करने लगे वो लोग इसलिए विरोध करने लगे क्योंकि यहाँ पर यहाँ पर जो पारलियमेंट थी जिसमें की middle class जादा संख्या में थे इन्होंने workers और artisans के जो demand थे उनको एक प्रकार से नहीं माना उनको voting अधिकार देने से मना कर दि उनको और भी जो demand थे उन सब demand को नहीं माना यानि यह लोग अपनी मर्जी से अपने हिसाब से सरकार चलाना चाहते थे जो middle class के लोग थे तो इसलिए जो गरीब लोग थे उन्होंने बोला कि जब तुम्हारे हिसाब से सरकार चलेगा तो फिर हम लोग से support कहें मांग रहे हो तो इसलिए यहाँ पर उन्होंने भी support खतम कर दिया बोला कि नहीं हम लोग इसका support में नहीं है उसके बाद यहाँ पर राजा ने क्या बुलाया सेना बुलाया और इस पूरे assembly को हटा दिया खतम कर दिया बरबाद कर दिया अब यहाँ पर एक चीज है वो है आपका महिलाओ को voting का अधिकार कि देखिये जो यहाँ पर political right है महिलाओं को मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए इसके उपर काफी जगड़ा था काफी debate था कुछ लोग जो थे वो एक प्रकार से समर्थन में थे कुछ लोग जो थे वो विरोध में थे कुछ लोग जो थे वो चाहते थे कि महिलाओं को voting अधिकार मिले कुछ लोग बोलते थी नहीं मिले अब यहाँ पर बात यह है कि जब से आंदोलन यह चल रहा था जितना भी liberal movement चला उन सब में महिलाएं शामिल थी बढ़ चड़कर सामिल थी बहुत बड़ी संख्या में महिलाएं शामिल थी लेकिन महिलाओं को voting अधिकार नहीं दिया गया, political power नहीं दिया गया महिलाओं ने अपने political associations बनाए, अपने newspaper निकाले और बहुत सारे political meeting में, demonstration में participate किया लेकिन इन सब के बावजूद उनको voting अधिकार वगरा नहीं दिये गये थे अब यहाँ पर आगे कहता है कि यानि जब यहाँ पर Frankfurt Parliament बनाया गया, तो वहाँ पर महिलाओं की entry सिर्फ दी गए यहाँ पर, बैठ कर देखने के लिए यहाँ पर, आप यहाँ पर Frankfurt Parliament बना ही जाईएगा आप क्या करिएगा, उपर से बैठ कर देखेगा कि जो नीचे मर्द लोग बैठे हुए हैं, वो क्या कर रहे हैं आपको सिर्फ इतना अधिकार है, ऐसा अधिकार महिलाओं को दिया गया था, ठीक है अब यहाँ पर आगे देखें, तो आगे यहाँ पर क्या कहता है आगे कहता है कि तो, conservative forces were able to suppress liberal movements in 1848, they could not restore the old order जितने भी conservative power थे, वो सब एक प्रकार से movement को suppress करने पाए 1848 में जितना भी revolution हुआ, यूरोप में उन सब को दबा दिया गया, सब को खतम कर दिया गया लेकिन जो राजा थे, जो यहाँ पर autocracies थी, यह सब समझ गया कि भाईया देखो हम लोग तो दबा दिये हैं लेकिन अब पुरानी व्यवस्था को फिर से लागू हम नहीं कर सकते हैं हमें कुछ न कुछ छूट देना होगा, हमें कुछ न कुछ आजादी देनी होगी, तभी हम आगे बढ़ने पाएंगे जो मुनार्क थे, मुनार्क, we are beginning to realize that the cycle of revolution and repression could not only be ended by granting concessions to the liberal nationalist revolutionaries यानि की concession अगर कुछ छूट दे देते हैं, तब इस प्रकार का आंदोलन होना कम हो जाएगा या फिर बंध हो जाएगा Hence, in the year after 1848, the autocratic monarchies of Central and Eastern Europe began to introduce the changes that had already taken place in Western Europe before 1815 Thus, सर्फडम and bonded labor were abolished both in the Habsburg domination and in Russia The Habsburg ruler granted more autonomy to Hungarians in 1868 बहुत सारे छूट दिये गा है, जैसे कि सर्फडम को खतम कर दिया गया, और भी चीज़े खतम कर दी गई और भी बहुत सारे छूट दिये गए, political छूट भी लोगों को दिये गए, ठीक है अब यहाँ पर आगे हमारे सामने topic आता है, topic number 4 topic number 4 क्या है, the making of Germany and Italy अब यह topic में तो लिखा हुआ है, making of Germany and Italy लेकिन यहाँ पर साथ में हम लोग Britain की भी बात करने वाले हैं मतलब कि भाई देखो, Germany देश कैसे बना, Italy देश कैसे बना, Britain देश कैसे बना, इनका unification कैसे हुआ, यह सारी चीज़ हम यहाँ पर इस topic में detail में पढ़ेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले हम शुरुआत किसके साथ करेंगे, जर्मनी के साथ करेंगे topic number 4.1 क्या है, Germany, can the army be the architect of a nation क्या आर्मी एक देश का निर्माता बन सकती है, आर्किटेक्ट बन सकती है, यह चीज़ हम यहाँ पर समझेंगे अभी तुरंथ हमने देखा कि 1848 में क्या हुआ था, Frankfurt Parliament बनाये गया था ताकि Germany का एकी करण किया जा सके, Germany का यूनिफिकेशन किया जा सके लेकिन क्या वो successful हुआ, जी नहीं, बिलकुल भी successful नहीं हुआ तो यहाँ पर यही कहता है कि after 1848, nationalism in Europe moved away from its association with democracy and revolution Europe में जो nationalism की भावना थी, 1848 के बाद उसका democracy के साथ या फिर revolution के साथ कोई नाता नहीं था मतलब, मतलब की पहले क्या होता था, 1848 में जो revolution हो रहा था या फिर उससे पहले जो revolution हो रहा था, 1815 के बाद जो लोग nationalist थे nationalism की भावना रखते थे, वो एक प्रकार से revolution में भी सामिल होते थे वो liberalism की भावना भी रखते थे, यह सारे ideologies आपस में जुड़े हुए थे लेकिन 1848 के बाद जो nationalism की भावना थी, देश प्रेम की भावना थी, राष्टरवाद की भावना थी वो liberalism से अलग हो गए, democracy से अलग हो गए, यानि कि अगर आप देश से प्रेम करते हैं, तो जरूरी नहीं है कि आप democracy की डिमांड करें, जरूरी नहीं है कि आप equality की डिमांड करें, freedom की डिमांड करें यानि जो लोग democracy की demand कर रहे हैं उनके अंदर भी देशभक्ती है और जो लोग democracy से जिनको कोई मतलब नहीं है उनके अंदर भी nationalism की भावना है आगे कहता है कि nationalist sentiment were often mobilized by conservative for promoting state power and achieving political domination over Europe अब यहां पर जो conservative लोग थे वो यानि जो सरकारे थी जो एक प्रकार से रूडिवादी सरकारे थी मोनार्की थी राजा का शाषन को भी यहां पर conservative ही कहा जा रहा है कि राजा जो लोग थे मोनार्की थी वो सभी nationalism की भावना का इस्तमाल करने लगी कैसे लोगों को nationalism के नाम पर भड़का कर एक प्रकार से दूसरे देशों पर हमला करने के लिए कबजा करने के लिए अपने राज्य का विस्तार करने के लिए इस्तमाल किया जाने लगा अब लोग जो थे उनके अंदर nationalism की भावना थी, देश प्रेम की भावना थी, तो यहाँ पर इन चीजों की वज़ा से, कि भाई देखो हमें क्या करना है, वो देश हमारा दुष्मन है, उससे जगडा करना है, तो इस चीज की वज़ा से, जो nationalism की भावना थी, उसका बहुत इ जर्मनी के उदारन से समझेंगे, पूरा प्रोसेस समझेंगे, किस चीज का, जर्मनी के यूनिफिकेशन का, अब यहाँ पर आपको सिंपल से कोशन बनता है, explain the process of जर्मन यूनिफिकेशन, जर्मनी के यूनिफिकेशन के पूरा प्रोसेस को समझेए, और इसको शॉर्ट में आपको लिखना होगा, ठीक है, यहाँ पर कहता है कि this is this can be observed in the process by which Germany and Italy came to be unified as nation state, as you have seen, nationalist feelings were widespread among middle class Germans, who in 1848 tried to unite the different regions of the German Confederation into a nation state governed by an elected parliament, 1848 में जो middle class था, जिसके अंदर nationalism की भावना थी, लिबरलिजम की भी भावना थी, यह इन सभी लोगों ने पूरे जर्मन इलाके को एक करने का, यानि जर्मन यूनिफिकेशन करने का try किया, लेकिन वो एक प्रकार से fail रहे, प्रसा के जो जमिंदार लोग थे, उन्होंने भी इस पूरिववस्था को खतम करने की कोशिश की मतलब, जो try हो रहा था 1848 में जर्मन यूनिफिकेशन का उसको खारिज कर दिया, आर्मी ने भी खारिज कर दिया, साथ में यहाँ पर राजा ने भी खारिज कर दिया, ठीक है, अब जब 1848 में जो फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट बना था, जिसने जर्मन यूनिफिकेशन करने की क चलो, अब हम लोग क्या करेंगे, German Unification करेंगे, अब इस चीज़ को अच्छे से समझने के लिए, आपको नक्षा समझना बहुत ही जरूरी है, नक्षा देखेंगे तो चीज़ें आपको अच्छी तरीके से समझ में आएंगी, ये नक्षा आप देख रहे हैं, ये नक्षा सारा इलाका था, बाकी सारे जो येलो इलाकिया आप देख रहे हैं, ये आगे चलकर कवजा किये गए थे, अब इससे अच्छा और भी अच्छा नक्षा आपको कहा मिलेगा, इससे और भी अच्छा नक्षा आपको देखने को मिलेगा आपके बुक में ही, बुक में ही अग को कबजा करके जो यूनिफिकेशन हुआ था उसको दिख रहे हैं तो देख सकते हैं कि प्रसा कितना वड़ा राज्य था और प्रसा के पास ताकत भी था सीना भी उतनी वड़ी थी कि वो जवर्जस्ती करके भी जर्मनी का यूनिफिकेशन कर सकता था अब यहां पर क्या कि देखिये जो लिबरल्स थे वो एक प्रकार से फेल हो गए कि भाई जर्मन यूनिफिकेशन नहीं होने पाया तो जो प्रसा था प्रसा देश प्रसा राज्य उसने तय किया कि हम लोग क्या करेंगे नैशनल यूनिफिकेशन करेंगे जर्मनी देश बनाएंगे थीक है मतलब की पूरा प्रोसेस का प्लानिंग, पूरा प्रोसेस का देखरे करना किस ने किया था? ये किया था ओटो वान विसमार्क ने जो की प्रसा के चीफ मिनिस्टर थे, हेड मिनिस्टर थे, ठीक है. अब इस काम को करने के लिए उन्होंने आर्मी का भी यूज किया, मतलब युद्ध भी लड़ा, और साथ में ब्यूरोक्रेसी का भी यूज किया, मतलब की दूसरे देखरों से बात चीफ भी की. ठीक है? अब यहाँ पर इन्होंने, मतलब प्रशा ने करीब साथ साल तक तीन युद्ध लड़े, साथ साल के दौरान तीन युद्ध लड़े, तीन युद्ध किसके साथ लड़े? आस्ट्रिया के साथ लड़े, डेनमार्क के साथ और फ्रांस के साथ. तीनों के साथ युद्ध ल कर दिया गया वर्साय के महल में ठीक है फिर से आपको नक्षा देखने की जरुवत है यहाँ पर तीन युद्ध लड़े गया किसके किसके साथ युद्ध लड़ा गया पहला युद्ध लड़ा गया आपको आउस्ट्रिया के साथ तो इस तरफ आपको आउस्ट्रिया का इनके कबजे में इलाके थे, उन इलाकों को एक प्रकार से प्रसा ने कबजा किया और पूरा जर्मनी का यूनिफिकेशन किया, यूनिफिकेशन कम्प्लीट कब हुआ, 1871 में कम्प्लीट हुआ, ठीक है, तो इसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ें, तो आगे यहाँ पर क् प्रोसेस बताया है, मतलब, जब राजा का राजगदी, राजस्तीलक हो रहा था, तब क्या क्या हुआ था, बताया गया है, कि on bitterly cold morning of 18, January 1871, an assembly comprising the princess of the German states, representative of the army, important Prussian minister, including the chief minister, Otto von Bismarck, gathered in the unheated hall of mirrors in the palace of Versailles to proclaim the new German empire, headed by Kaisar William I of Prussia. ठीक है, यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर 18, January 1871 को राजतिलक किया गया, राजगदी पर बैठाया गया, Kaisar William I को पूरे जर्मनी का, इनको समराट घोसित किया गया, और जितने भी छोटे छोटे राज यह थे जर्मनी में, उन सभी के leaders, या फिर सेना के leaders, सभी लोग आगे बढ़ें, तो आगे क्या कहता है, आगे कहता है कि the nation-building process in Germany had demonstrated the dominance of Prasian state power, the new state placed a strong emphasis of modernizing the currency, banking, legal and judicial system in Germany, Prasian majors and practices often became the model for the rest of Germany. जब यहाँ पर Germany देश बना, तो Germany देश बनने के बाद जो प्रसा की सरकार थी, मतलब जो Germany की नई सरकार बनी, उसने यहाँ पर पूरे देश को modernize करने का decision लिया, currency को modernize किया गया, banking system को modernize किया गया, judicial system, legal system सभी modernize किये गया, और साथ में यहाँ पर जो प्रथा, प्रसा में चलती थी, जो नियम कानौन, जो ववस्था प्रसा में थी, उसको पूरे Germany में लागू कर दी आ गया, और इस प्रकार से पूरा यहाँ पर political system पूरा system यहाँ पर बना, अब यहाँ पर देखिए, यह आपको तस्वीर आप देख सकते हैं, यहाँ पर Hall of Mirrors at Versailles, जहाँ पर की German Empire का Proclamation किया गया था, उसकी घोशना हुई थी, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, कैसर विलियम और जितने भी चीफ कमांडर वगरा है, सभी यहाँ पर मवजूद हैं, यह आप देख सकते हैं, अब यहाँ पर आगे बढ़ें, तो आगे अब हम लोग क्या करने वाले हैं, इटिली की बात करें, तो इटिली भी वही इस्थिती थी, जैसा कि जर्मनी का इस्थिती था, मतलब कि इटिली के सभी इलाके एक देश के रूप में कभी रहे नहीं थे, समझ गया, इटिली में कई सारे अलग-लग राज थे, जहाँ पर अलग-लग लोग शाशन करते थे, यहाँ पर और भी दूसरे लोग शाशन करते थे, जो लोग इटेलियन नहीं थे, इटेलियन कौन थे, सरडिनिया पिड्मॉंट के रूलर जो थे, सिर्फ और सिर्फ वही इटेलियन थे, बाकी कोई भी इटेलियन नहीं था, बाकी बाहर के लोग यहाँ पर शाशन करते थे और ये पूरा देश, ये पूरा इलाका, कभी भी एक देश, इटली देश के रूप में रहा ही नहीं था, समझ गया, तो आईए इस प्रोसेस को भी अच्छे से समझते हैं, तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, तो यहाँ पर कहता है कि, like Germany, इटली तु had a history of political fragmentation, Italians were scattered over several dynastic states as well as multinational Habsburg Empire. During the middle of the 19th century, Italy was divided into seven states of which only one, Sardinia Piedmont, was ruled by an Italian princely house. 19th century के middle में, मतलब कि 1850 के आसपास यहाँ पर इटली में 7 states थे, 7 अलग-लग राजगराने थे, जिसमें से एक राजगराना था, जो कि Italian था, बाकी बाहर के लोग थे. जैसे कुछ इलाकों पर Habsburg Empire का कंट्रोल था, कुछ इलाकों पर Spanish ruler करते थे, कुछ इलाकों पर France का कबजा था, अलग-लग लोगों कबजा था. तो वही चीज़ कहता है, the North was under Austrian Habsburg Empire, the center was ruled by Pope, and Southern region were ruled by domination of Bourbon kings of Spain, even the Italian language had not acquired one common form and still had many regional and local variations. मतलब Italian लोगों के बीच में भी उतनी जदा unity नहीं थी, क्योंकि एक प्रकार से मतलब language को लेकर भी अलग-लग इलाके में अलग-लग बोल चाल थी, अलग-लग culture था, बहुत मतलब variation थे Italy में. आगे कहता है के, during the 1830s, Joseph Mezzini had sought to put together a coherent program for a unitary Italian Republic. Joseph Mezzini ने try किया था कि भाई, देखो हम लोग क्या करें, हम लोग Italy का unification करें, Italy को एक कर दे. He had also formed a secret society called Young Italy for the dissimulation of his goals. The failure of revolutionary uprising both in 1831 and 1848 mean that the mantle now fell on Sardinia, Piedmont, under its ruler king, Victor Emmanuel II, to unify the Italian states through war. यहाँ पर क्या हुआ? यहाँ पर 1831 में, try किया गया था किस चीज के लिए? Unification करने के लिए Italy का. और साथ में 1848 में, जिस समय फ्रांस में अंदोलन चल रहा था, उस समय इटली में भी चला था, जर्मानी में भी चला था, सभी जग उपर चला था. यह दोनों states fail कर गए, मतलब दोनों जो revolution हुए थे, वो fail कर गए. अब यहाँ पर जो middle class था, या फिर जो गरीब लोग थे, वो लोग एक प्रकार से Italy का unification नहीं कर सकते थे, उनके पास इतनी power नहीं थी. तो यहाँ पर यह जिम्मेदारी अब किसके उपर आ गई? यहाँ पर यह जिम्मेदारी आ गई Sardinia Pidmont के उपर, जो कि एक Italian राजगराना था, कि भाई Italy को एक करो, Italy नाम का देश बनाओ, Italy देश बनना चाहिए, यह इनकी जिम्मेदारी हो गई. क्यों इनकी जिम्मेदारी जो है, वो चाहता है क्यों? कि भाई, Italy का युनिफिकेशन क्यों होना चाहिए? भाई, बड़े इलाके का राजा बन जाएगा, वो समराट बन जाएगा, इस वज़ा से होना चाहिए. बाकी लोग क्यों सपोर्ट करेंगे? मिडिल क्लास जो है, वो सपोर्ट करेंगे? क्यों पार जादा होगा, हम लोगों का पावर जादा होगा, एक प्रकार से एकनॉमिक डेवलपमेंट, पॉलिटिकल डॉमिनेंस, मतलब पॉलिटिकल पावर सब चीज जादा होगा मारे पास. इसलिए सभी लोग जो है, इटली का युनिफिकेशन के पक्ष में थे. अब यहाँ किया, उसने एक प्रकार से वार भी लड़ा, और साथ में दोस्ती, डिप्लोमेसी के जरीए भी काम को किया था. अब यहाँ पर देखिए, काउंट कावूर के वारे में भी आप से पूछेगा, आपको बताना हुगा कि काउंट कावूर का परसनालिटी कैसा था, या फिर अब यहाँ पर देखिए, जो यहाँ पर काउंट कावूर था, वो एक प्रकार से फ्रेंच जादा बोलता था, फ्रेंच क्यों बोलता था, क्योंकि यूरोप में जितने भी डिप्लोमेंट थे, या फिर अपर क्लास के लोग थे, वो लोग फ्रेंच भासा का इस्तमाल करते बाचीत में, अब यहाँ पर देखिए, काउंट कावूर ने काफी दिमाग लगाया, उसने क्या किया, उसने देखा कि बगल में फ्रांस है, बहुत बड़ा ताकतवर देश है, उसके पास भी हमारे इलाके हैं, तो उसने क्या किया, फ्रांस के साथ जाकर उसने दोस्ती कर सरडिनिया-Pidmont ने, जो ओस्ट्रियन फोर्सिज थी, मतलब औस्ट्रिया की जो heating फोर्सिज थी, उसको 1859 में हरा दिया, उसको हरा दिया, इसके बाद ही, उसके जो इलाके थे, वो किसके पास आगें सरडिनिया पिडमाउंट के पास पहला इस्टेप पूरा अब इसके बाद क्या हुआ यहाँ पर इटली के यूनिफिकेशन में एक और वेक्ति आते हैं जिनका नाम है जोसेफ गरिबाल्डी तो तीन नाम आपको ध्यान रखना है इटालियन यूनिफिकेशन में जोसेफ मेजिनी, काउंट कावूर और साथ में जोसेफ गरिब तीनों का काफी important role है इटली के यूनिफिकेशन में हमने काउंट कावूर की बात कर ली जोसेफ मेजिनी की बात कर ली अब यहाँ पर जोसेफ गरिबाल्डी की बात करते हैं तो जोसेफ गरिबाल्डी जो थे वो एक प्रकार से किसान थे उन्होंने इटली के इन्हों ने armed volunteers को lead किया था, समझ गया, अब यहाँ पर यह armed volunteers कौन थे भाई, normal किसान थे, normal आम आदमी लोग थे, उनको यहाँ पर जोसेफ गरिबार्डी लेकर गए और आर्मी से fight किया और उनको defeat किया, कैसे, यहाँ पर 1860 में यह march करके South Italy में, South Italy मतलब कहा, मतलब कि यहाँ प एक प्रकार से fight किया, और यहाँ पर जो local किसान थे, उनका support लेकर, local आदमियों का support लेकर, Spanish rulers को वहाँ से भगा दिया, जो बरवन king थे, उनको भगा दिया, और यहाँ पर control अस्थापित कर लिया, और आगे चलकर 1861 में, जो Victor Emmanuel 2 थे, इनको एक प्रकार से पूरे king का, United Italy का king या फिर राजा घुशित किया गया, अब यहाँ पर देखे, बीच में एक चीज की बात नहीं की गई है, वो है पेपल इस्टेट, यानि पोप का राजी, पोप का राजी जो था, वो आगे चलकर 1870 में जाकर मिलाया गया था, राजा घुशित होने के बाद मिलाया गया था समझ गया, तो यहाँ पर जो मैं एक और वीडियो करूँगा, नोट्स के जरी, उसमें और भी अच्छे से एक्स्प्लेन होगा, उसको भी देख लीजेगा, ठीक है, तो यहाँ पर मैं NCRT को लाइन वे लाइन फॉलो कर रहा हूँ, ठीक है, अब यहाँ पर आगे कहता है कि however much of the Italian population, among whom rates of illiteracy was very high, remained blissfully unaware of liberal nationalist ideology, यानि जो इटली के आम आदमी लोग थे, उसमें से बहुत सारे लोग क्या थे, uneducated थे, उनको पढ़ना लिखना नहीं आता था, तो उन लोगों को पता नहीं था कि भाई ये nationalism क्या होता है, liberal nationalist ideology क्या होती है, equality freedom ये सारी चीज़े क्या होती ह nationalist sentiment क्या होते है, ये जो किसान थे, जो की इन तरीके के आंदोलन में शामिल थे, इस तरीके के युद्ध में शामिल थे, इनवे से बहुत सारे लोग जो थे, वो एक प्रकार से Italian नाम को जानते भी नहीं थे, इटली क्या word है, जानते भी नहीं थे, वो एक प्रकार से Garibaldi को सपोर्ट कर रहे थे, गैरिबालडी से फाइट कर रहे थे, उनको पता भी नहीं था कि किस चीज के लिए फाइट कर रहे हैं, मतलब पता था कि बहुत फाइट किस चीज के लिए कर रहे हैं, लेकिन इटली क्या है, देश क्या होता है, नेशनलिजम क्या होता है ये सारी चीजों की बारे में उनको जनकारी नहीं थी और इनका मानना था कि ला तालिया नाम जो है वो विक्टर इमैनुवल की वाइफ का नाम है और उसी के लिए फाइट चल रहा है ये एक प्रकार से आम लोगों का ये विश्वास था उनको ये ज की जो कहानी है वो इतली और जर्मनी से बहुत अलग है कैसी अलग है बाइ तो इतली और जर्मनी में आपने देखा कि क्या किया गया युद्ध लढ़ा गया वार लड़के युनिफिकेशन किया गया लेकिन जो Britain का Unification हुआ न, उसमें कोई भी वार नहीं लड़ा गया, कोई भी युध नहीं लड़ा गया, और बहुत सारे जो expert हैं, जो वो कहते हैं कि भाई देखो, nation state बनने का जो process है, वो होना चाहिए Great Britain जैसा, Great Britain जैसा होना चाहिए, अब यहाँ पर आपके मन में question आएगा कई सारे words आप Britain से जुड़े हो सुनते हैं, Great Britain, Britain, England, UK, इन सब में क्या अंतर हैं, तो इन सब में जो भी अंतर है, उसके लिए मैंने एक special video बनाया है, वो आप I button पर जाकर देख सकते हैं, वहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि UK, England, Britain, Great Britain में क्या अंतर है, वो सारी चीज़ of a sudden available or revolution, it was the result of long drawn out process, काफी लंबे समय तक process चला और पूरे देश का युनिफिकेशन हुआ था, बृतीन का, कैसे कैसे भाई, पूरा प्रोसेस समझते हैं, तो कहता है कि there was no British nation prior to the 18th century, 18th century से पहले British nation, बृतीन नाम का कोई देश नहीं था, यहाँ पर जो लोग थे, उन सब क जो identity था, वो आपका ethnic identity था, मतलब, मतलब कि यहाँ पर लोग English होते थे, Welsh होते थे, Scott होते थे, और Irish होते थे, अब यह क्या चीज है, समझा देता हूँ, बहुत आसान सा चीज है, कुछ ऐसा खास है ने, तो यहाँ पर अगर मैं आपको तुरा सा समझा हूँ, एक मिनिट मु ग्रेड ब्रिटेन का नक्सा, ब्रिटेन, ग्रेड ब्रिटेन का नक्सा, यहाँ पर आपको चार इलाके होते हैं आपके ग्रेड ब्रिटेन में, UK जिसको हम कहते हैं, उसके चार इलाके होते हैं, पहला आपका England होता है, यह वाला इलाका जिसको की England के नाम से जाना जाता है, दूसरा Scotland होता है, तीसरा Wales होता है और चौथा यहाँ पर Northern Ireland होता है पहले Ireland भी UK कहीं सा था लेकिन अब नहीं है 1860 या 70 के आसपास यह अलग हो गया था ठीक है अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको 18th century के middle तक क्या होता था कि जो लोग थे उनमें British नाम का कोई identity नहीं था, Britain नाम का कोई देश नहीं था लोग जो थे, England के रहने वाला खुद को English कहता था, Wales का रहने वाला खुद को Welsh कहता था Scotland का Scottish कहता था, Ireland का Irish कहता था, तो सभी लोगों के अलग-अलग identity होते थे इस प्रकार से पूरा यहाँ पर देश था, पूरा यहाँ पर political system था अब यहाँ पर क्या हुआ, कि जो English nation, यानी जो England की मैंने बात की England को धीरे-धीरे काफी power मिलने लगा, कैसे power मिलने लगा भाई? पावर इसलिए मिलने लगा, क्योंकि जो England था, England की forge सरकार जो थी, वो दूसरे इलाकों पर कबजा करने लगी जैसे इंडिया पर England का कबजा हो गया, और भी दूसरे अफरीका वगरा पर कबजा हो गया तो जो England की सरकार थी, उसके पास काफी पैसा आने लगा, forge बड़ी हो गया, बहुत तरीके से ताकत हो गया England की सरकार के पास तो इसकी वज़से क्या हुआ, England अपने आस पास के जो देश थे, उसके उपर अपना influence जमाने लगा मतलब की भाई, Scotland को दबा दिया, Wales को दबा दिया, और भी चीज़े हो गए तो इसकी वज़से क्या हुआ, इसकी वज़से सबसे पहले Wales के इलाके के उपर England का कबजा हुआ कबजा इस तरीके किसे नहीं की हमला किया और कबजा कर लिया नहीं, धीरे से वहाँ पर जैसे कोई टीटी साइन कर वाली उस प्रकार से सरकार को अपने कंट्रोल में ले लिया, ठीक है अब यहाँ पर इसी दौरान क्या होता है, कि जो England की Parliament है उसमें और राजा में लडाई हो जाते हैं, लडाई इस तरीके से फाइट वाली लडाई नहीं, बस हाँ कि मेरे पास पावर रहेगा कि तुम्हारे पास, तुम्हारे पास की मेरे पास इस प्रकार से और इसी बीच में क्या होता है, कि 1688 में जो Parliament है England की, वो राजा से पावर छीन लेती है, राजा के पास बस नाम का पावर रह जाता है, और रियल में पावर आजाता है कि इसके पास, Parliament के पास आजाता है, अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ से आपका एक तरीके सम कह सकते ह करने की शुरुआत होती है, ठीक है, अब यहाँ पर आपको Wales तो पहले ही England के influence में आ चुका था, इसके बाद आता है आपका 1707, 1707 में एक Act of Union sign किया जाता है, 1707 में, England और Scotland के बीच में, जिसके जरिये आपका United Kingdom of Great Britain बनाया जाता है, जिसमें की Wales, England और Scotland सामिल हो जाता है, ठी Scotland पर अपना प्रभाव जमाने में successful हो जाता है, मतलब कि जैसा England चाहेगा, वैसा Scotland में होगा, वैसा Wills में होगा, मतलब कि भाईया देखो, unification देश का हो रहा है, लेकिन सारी मर्जी किसकी चल रही है, England की मर्जी चल रही है, England के हिसाब से सब चीज़े चल रहे है, यहाँ पर जो Scotland में रहने वाले लोग थे, वो खुद को स्कॉर्टिस नहीं कह सकते थे, अपने कल्चर को खुल कर फॉलो नहीं कर सकते थे, जो England में हो रहा था, उसको British identity के नापर कि हम लोग Britain के निवासी हैं, ऐसा करकर के Scottish identity को, Scottish culture को दवाया जाना सुरू किया जाने लगा, ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, Scottish Highland, मतलब Scottish region में जो आपको Catholic clans रहते थे, Catholic परिवार रहते थे, Catholic culture वाले लोग रहते थे, उनको एक प्रकार से बहुत ही terrible repression से गुजरना पड़ा, वहाँ पर repression क्यों हुआ, उनको दवाया क्यों गया, क्योंकि यह लोग जो थे, यह independence की बात कर रहे थे, आजाद होने की बात कर रहे थे, ठीक है, जो Scottish Highlanders थे, मतलब Scottish region में रहने वाले लोग थे, इनको अपना जो गेलिक language था, वो बोलने से रोख दिया गया, कि आप लोग अपना गेलिक language नहीं बोल सकते हैं, आप लोग national dress अपना नहीं पहन सकते हैं, और साथ में यहाँ पर बहुत बड़ी संख्या में लोगों को अपने घर से भी बाहर निकाल दिया गया, मतलब शुरुआत में तो धीरे से उस इलाके पर कबजा किया गया, धीरे से उस इलाके को अपनी influence में लिया गया, और वहां के लोगों को दबाया जाना शुरू किया जाने लगा, मतलब कि उनको अपना भासा नहीं बोलने देते थे, अपना कपड़ा नहीं पहने देते थे अपना culture follow नहीं करने देते थे, ज्यादा होता था तो उनको देश से निकाल दिया था, इसी प्रकार से Ireland की कहानी है, Ireland को भी इसी प्रकार से influence में लिया गया, यहाँ पर क्या होता था, Ireland जो देश था, वहाँ पर Catholic और Protestant का काफी जगड़ा चलता था, Catholic और Protestant क्या होते हैं आपको ग्रूप हैं, उसी प्रकार से आपको Christianity में पूजा कैसे करना है, प्रेयर कैसे करना है, इसको लेकर कई सारे मतभेद हैं, उसमें दो ग्रूप हैं, Catholic है, Protestant है, और भी हैं, तो यह दोनों के बीच में काफी जगड़ा चलता था वहाँ पे, तो इस जगड़ा के बीच में, जो England देश था, England देश, वो Protestant लोगों का देश था, तो यह जो England के Protestant थे, इन्हों ने Ireland के Protestant का मदद करना शुरू किया, कि Ireland के Catholic लोगों को दबा दो, Ireland के Catholic लोगों को crush कर दो, उनकी बात एक प्रकार से खतम कर दो, ठीक है, ऐसा करना शुरू किया, इसके बाद Catholic लोगों ने revolt करना शुरू किया बिटिश डॉमिनेंस के उपर कि तुम लोग क्यों प्रभाव कर रहे हैं ऐसे हो इसे बहुत सारी चीज़े होई लेकिन उसको सप्रेश किया गया 1798 में काफी एक आपका रिवोल्ड भी हुआ था वो भी एक प्रकार से दबा दिया गया और आगे चलकर 1801 में Ireland को जबरजस्ती United Kingdom में शामिल कर लिया गया तो इस प्रकार से आपका बना British Nation जिसमें की कई सारे अलग अलग देशों को साथ मिलाया गया और यहां पर mainly क्या हुआ? mainly हुआ कि जो English culture था England का culture था उसको promote किया गया उसको लागू किया गया और Britain के जो symbol बने जो नए identity बने नए symbol बने जैसे कि Britain का flag हो गया national anthem हो गया इसके साथ ही और भी जो चीजे थी वो England के हिसाब से थी English language के हिसाब से थी और यहां पर आप आज भी जो United Kingdom देश जानते हैं उसमें जादा तर जो culture है जादा तर जो system है वो England कहीं follow होता है Scotland के लोग आज भी आजादी की बात करते हैं आज कल 2-3 साल पहले Scotland का voting भी हुआ था आजादी के लिए लेकिन उसमें भी लोगों ने मना कर दिया था आजाद होने से ठीक है तो यहाँ पर यही चीज है कि इस प्रकार से England का आपका Unification हुआ अब यहाँ पर एक तस्वीर है जिसमें कि Joseph Garibaldi को देख सकते हैं कि Joseph Garibaldi Victor Emmanuel को Italy नाम का जूता पहना रहा है मतलब कि इसने Southern Italy को जीता वहाँ पर युध लड़ा जीता और वहाँ पर सदन Italy Victor Emmanuel को सौप कर वो देश छोड़ कर चला गया मतलब कि युध देश छोड़ कर नहीं वो सारे ववस्था को छोड़ कर चला गया कि भाई दिली जी आप राज समालिये हमारा काम यह नहीं है इसलिए Joseph Garibaldi का बहुत respect भी होता है इतली में आज भी इसके बाद यहाँ पर आगे है टॉपिक नमबर फाइव तॉपिक नमबर फाइव है विजुलाइजिंग दन नेशन यह टॉपिक जरा सा अब हम लोग पढ़ते हैं समझते हैं तो यहाँ पर कहता है कि while it is easy enough to represent a ruler through a portrait or a statue how does one go about giving a face to a nation यानि कि किसी भी राजा को अगर represent करना है राजा को एक प्रकार से दिखाना है तो हम कैसे दिखाएंगे हम उसकी मूर्ती बना देंगे तो भाई हर चौराहे पर मूर्ती लगा दीजे राजा को लोग देख लेंगे राजा को लोग पहचान लेंगे लेकिन किसी नेशन को अगर हमें दिखाना है तो हम कैसे दिखाएंगे नेशन को हम represent कैसे करेंगे तो ये चीज बहुत बड़ा question है कि भाई अगर हमें लोगों में देश प्रेम की भावना बढ़ानी है तो उसके लिए हमें देश दिखाना होगा देश के बारे में कहानिया बनानी होगी देश के बारे में तस्वीर बनाने होगे तो वो हम कैसे करेंगे तो इस चीज को problem को solve किया गया था 18th और 19th century में उस समय के जो artist थे उन्होंने इस problem को solve किया कैसे किया personification करके यानि जो country है उसको एक person के रूप में represent करके यहाँ पर इस problem को solve किया गया जैसे हम हमारे देश में भारत देश को कैसे दिखाते हैं हम अपने देश में भारत देश को दिखाने के लिए भारत माता का इस्तेमाल करते हैं भारत जो देश है वो हमारी मा है हम उसकी पुजा करते हैं इस प्रकार से हम अपने देश को दिखाते हैं इसी प्रकार से यूरोप में जो यहाँ पर देश थे उनको दिखाने के लिए personification किया गया यानि कि मानो रूप दिया गया देश को तो यहाँ पर यही कहता है कि in other words they were represented as if it were a person यानि कि देश क्या है एक मानो है इस रूप में दिखाया गया nations were then portrayed as a female figure यूरोप में भी जो देश है उसको दिखाने के लिए महिला तस्वीरों को या फिर महिला का उपयोग या महिला के रूप में दिखाया गया the female form that was chosen to personify the nation did not stand for any particular woman in real life rather it sought to give the abstract idea of the nation a concrete form जो यहाँ पर महिला तस्वीर या फिर महिला पैंटिंग महिला मूर्ती इस्तमाल किया गया जिस महिला के रूप में यहाँ पर देश को दिखाया गया वो महिला real life में कोई महिला नहीं थी बलकि उस महिला के तस्वीर के रूप में पूरे देश को वहाँ पर दिखाने का कोशिश किया गया देश की जो भावनाएं थी, देश के जो विचार थे देश के जो आदर्स थे उसको उस महिला के रूप में दिखाने की कोशिश की गई That is the female become an allegory of the nation Allegory क्या होता है? Allegory के बारे में नीचे definition दिया गया ऐसे ही मैं बता देता हूँ कि allegory मतलब होता है कि कोई भी आपका abstract idea है उसको जब आप एक person या फिर एक वस्तू का रूप देते हैं तो उसी वो क्या हो जाता है? वो allegory बन जाता है उस idea का या फिर उस वस्तू का मतलब उस विचार का ठीक है अब यहाँ पर कहता है कि You will recall that during the French Revolution Artist used the female allegory to portray ideas such as liberty, justice and republic French Revolution में भी आपने देखा था कि कई सारे अलग-लग विचारों को represent करने के लिए अलग-लग तस्वीरों का इस्तमाल किया गया था अलग-लग symbols का इस्तमाल किया गया था ठीक है? These ideals were represented through specific object or symbols As you would remember the attributes of liberty are the red cap or broken chain while justice is generally blind folded woman carrying a pair of wing scales यानि कि आप अगर देखें French Revolution देखें या फिर कहीं और देखें तो वहाँ पर ideas को represent करने के लिए कई सारे symbols या फिर तस्वीरों का इस्तमाल होता है वो आपने देखा है French Revolution में भी और और जगों पर भी आपको देखने को मिलता है तो यहाँ पर यही कहता है कि जिस प्रकार से इन ideas को allegory के form में represent किया गया था उसी प्रकार से nation को देश को भी एक महिला के रूप में allegory उसका बनाने का कोशिश किया गया था ठीक है तो कहता है कि similarly female allegories were invented by artists in the 19th century to represent the nation इसी प्रकार से nation represent करने के लिए भी यहाँ पर allegory का इस्तमाल किया गया था In France was Christian Marine, a popular Christian name यहाँ पर France में जो यहाँ पर तस्वीर बनाया गया जो जिस महिला का इस्तमाल किया गया पूरे देश को represent करने के लिए उसका नाम Marianne रखा गया Marianne रखा गया अब यह Marianne क्यों? क्योंकि Marianne France में बहुत ही एक common Christian name है इस वज़े से यह नाम का इस्तमाल किया गया और यहाँ पर जिसका एक प्रकार से मतलब होता है जो allegory बनाया गया उसका क्या मतलब? People's Nation यानि जनता का दीश हर characteristics were drawn from those of liberty and republic the red cap, the tricolor and cockade तो यहाँ पर जो allegory बनाया गया उसमें जो republic या फिर freedom के जो ideas थे जो symbols थे उनको भी साथ में add किया गया साथ में रखा गया इस statues of Marianne were erected in public squares to remind the people of national symbol of unity and to persuade them to identify with it यहाँ पर Marianne को एक प्रकार से allegory का form देकर Marianne की तस्वीरे, painting आपको हर चौराहे पर लगाए गई ताकि लोग अपनी भावना इस Marianne के साथ जोड सकें यानि कि France देश के साथ जोड सकें ठीक है Marianne images were marked on coin and stamps इसी प्रकार से Marianne जो थी उसकी तस्वीरों को यहाँ पर आपको coin पर या फिर postal जो stamp होते हैं उन सभी जगों पर भी लगाए गया जैसे कि Marianne के तस्वीर आप यहाँ पर देख सकते हैं इसी प्रकार से अगर हम जर्मनी देश की बात करें तो जर्मनी देश में जर्मेनिया एक प्रकार से allegory बनाए गए जर्मन नेशन की अब यहाँ पर जो जर्मेनिया है वो oak leaf का crown पहनती है क्योंकि oak जो होता है जर्मनी में वो एक heroism का symbol होता है तो यहाँ पर जर्मेनिया की तस्वीर आप देख सकते हैं जिसमें की जर्मेनिया क्या लिए हुए है oak leaf का एक मुकुट पहने हुए है तलवार लिए हुए है जर्मनी का जंडा लिए हुए है इस रूप में यहाँ पर जर्मेनिया को दिखाया गया है ठीक है अब यहाँ पर आगे बढ़ें तो यहाँ पर आपको और यहाँ पर जर्मेनिया जो है वो राइन का सुरक्षा करते हुए मतलब कि देश का सुरक्षा करते हुए यहाँ पर तस्वीर दिखाया गया है वैसे यह कुछ खास टॉपिक नहीं था इसलिए था थोड़ा बड़ा इससे एक-दो मार्क्स का कोशन पूछता है कि भाई फ्रांस कैलिगरी कौन था जर्मनी कैलिगरी कौन था इस प्रकार से उसमें कौन सा सिंबल किस चीज को डिनोट करता है इस प्रकार की चीज़े अब यहाँ पर हमारे सामने आता है Topic Number 6 Topic Number 6 है Nationalism and Imperialism अब यहाँ पर आगे हम बढ़ते हैं अब हम दूसरे इलागे की बात करते हैं अब यहाँ पर देखिए आपको एकि इलागे की बात करना है वो है Balkan Region अब यह Balkan Region क्या है यहाँ क्या हुआ था यह आपको बात करना है लेकिन short में जो first paragraph है इसमें थोड़ी सी बात extra है जो कि जान लीजिए यहाँ पर कहता है कि by the last quarter of 19th century nationalism no longer retained its idealistic liberal democratic sentiment of the first half of the century but became a narrow creed of limited ends यहाँ पर कहता है कि 19th century के last quarter आते आते तक यानि कि आपका करीब 1890 आते आते तक जो nationalism के भावना थी न वो एक बहुत अच्छी भावना नहीं रह गई थी nationalism में शुरुआत में क्या था nationalism में था कि भाई हमको देश unify करना है अपना nation बनाना है अपना एक unity बनाना है देश में ताकि लोगों का जीवन बहतर हो सके लोगों की जो ideology है freedom की ideology या फिर equality की ideology को अच्छे से लागू किया जा सके देश successful होगा कब जब हम nation बनाएंगे nation state बनाएंगे और वहाँ पर यह सारे principles लागू होंगे तब लोगों का भला होगा लोगों की बहतरी होगी इस प्रकार के कई सारे चीज़े हमने शुरुआत में पढ़ी थी chapter के भी शुरू में लेकिन जब 1880, 1890 का समय आने लगा उस समय जो nationalism की भावना थी न वो इस प्रकार की बाते नहीं होती थी nationalism में फिर nationalism में बात होने लगी कि मेरे बगलवाला जो देश है न उसको उड़ा देंगे ये जो देश है न ये मेरा दुस्मन है इसको उड़ा देंगे हम जो हैं हम ग्रीक हैं हम अपने बगलवाला मिसिडोनियन को उड़ा देंगे इस प्रकार के भावनाएं आने लगी nationalism में और यही चीज मेंली एक प्रकार से nationalism का मतलब हो गई थी 1880-1990 आते आते तक ठीक है कहता है कि during this period nationalist groups became increasingly intolerant of each other and ever ready to go to war यानि इस समय आते आते तक जिसने भी nationalist थे हर देश में France के, Germany के, या फिर Greece के, Turkey के, कहीं के भी वो हमेशा तयार होते थे कि भाई किसी के साथ वार में जाना है बगलवाला कुछ बोल दिया चलो वार में चलो एक दम युद्ध में चलो, युद्ध में उड़ा देंगे सबको इस प्रकार सी भावना यहाँ पर nationalism की भावना हो चुकी थी अब यहाँ पर एक चीज यह थी कि इस प्रकार की भावना को देश की सरकार भी बढ़ाती थी अपने देश में, क्यों भाव क्यों बढ़ाती थी, ताकि यहाँ पर जो दनता है उसके अंदर भावना खौले और वो जो सरकार है जो चाहती है बगल के इलाके को कबजा करना या किसी इलाके को गुलाम बनाना, जैसे इंग्लेंड की सरकार इंडिया को गुलाम बनाना चाहती है, ब्रिटेन की सरकार, तो वो क्या गरेगी? अपने देश में लोगों की भावना भढ़का देगी, एक दम कबजा करना है, आप लोग नाशनलिस्ट लोग हैं, चलो कबजा करने, तो वहाँ से सब लोग भढ़क के आएंगे और इंडिया पर हमला कर देगे और कबजा कर लेंगे, इस प्रकार से यहाँ पर जो सरकारे थी, वो इन भावनाव को भढ़काती थी, बढ़ाती थी, ताकि उनका जो एम है, उनका जो एचीवमेंट वो करना चाहते हैं, वो आसानी हिसर वो कर सकें, अब यहाँ पर इस प्रकार का जो प्रॉब्लेम था, जो प्रॉब्लेम था, नेशनलिस्ट इंसन था, यह बहुत बड़े अस्तर पर आया बालकन रीजन में, 1871 के बाद, अब यह बालकन रीजन कहा है, कौन सा है, यह सबसे पहले आपको समझना जरूरी है, तब इस चीज़ को आप अच्छे तरीके से समझने पाईएगा, अब यहाँ पर आप नक्षा किस चीज़ का देख रहे हैं, नक्षा देख रहे हैं, यूरोप का, यूरोप में कैसे आप अच्छा नहींगा, इटली है इधर, इटर आउस्ट्रिया है, हंगरी ह यह सारी चीज़े देख रहे हैं, तो यहाँ से आप अगर देखें, तो यहाँ से इस प्रकार से यह जो पूरा इलाका है न, यही हमारा है क्यों सा इलाका, बालकन का इलाका, बालकन रीजन यही रीजन कहलाता है, इसमें आज के कई सारे देश आ जाते हैं, लेकिन अगर उ इसको आजादी मिली थी मतलब क्या उसके पहले यहाँ पर यह पूरा रीजन किसके कबजे में था पूरा रीजन यहाँ पर टर्की के कबजे में था मतलब वहाँ पर आटोमन इंपायर होता था उसके कबजे में पूरा बालकन रीजन था यह पूरा रीजन आटोमन इंपायर क कबजे में था लेकिन धीरे धीरे यहां पर independence के वार लड़े गए और यहां पर क्या हुआ इन सभी इलाकों को आजादी मिल गई और Ottoman Empire जो था वो यहां तक सीमित हो गया यह सभी इलाके आजाद हो गए ठीक है अब यहां पर आगे देखें तो आगे यहां पर क्या problem आता है भ इस सारे इलाके थे जहां पर अलग-अलग group रहते थे जैसे यहां पर बात करें तो आज वहां पर कौन-कौन से देश है आज Romania है बुलगारिया है अलबेनिया है ग्रीस है मेसी डिवनिया है क्रोएशिया है बोस्निया है हजगविना है स्लोवेनिया सर्बिया मॉंटी नेग हो रहा था यह हमने बात किया ठीक है अब कहता है कि a large part of Balkans was under control of the Ottoman Empire the spread of the idea of romantic nationalism in Balkans together with the disintegration of the Ottoman Empire made this reason very explosive यहां पर इस reason में क्या हुआ romantic nationalism पहुँचा लोग अपने देश से प्रेम करने लगे महंबत करने लगे और nationalism का भावना उपर हमने देखा क्या हुआ था बगल वाले देश या फिर दुस्मन देश को उड़ाने के लिए हमेसा तयार रहते थे और साथ में यहां पर Ottoman Empire का control था Ottoman Empire यहां से हट गया खतम हो ग क्योंकि यहां बहुत ज्यादा tension था बहुत ज्यादा जगडा चल रहा था किस बात को लेकर आईए समझते हैं All through the 19th century the Ottoman Empire had sought to strengthen itself through modernization and internal reforms but with very little success यहां पर जब Ottoman Empire का कबजा था उस समय Ottoman Empire कोशिश कर रहा था कि किसी प्रकार से हम लोग modernize करके सुधार करके इस इलाके पर कबजा बरकरार रखें लेकिन वो successful नहीं हो पाया धीरे धीरे जितने भी इस यूरोप के बालकन रीजन के देश थे वो धीरे धीरे उससे आजाद होने लगे खुद को independent खोशित करने लगे ठीक है अब यहाँ पर देखिए जो बालकन रीजन में जो भी देश आजाद होए न यह सारे देश जब आजाद हो गये यह आपस में जगडने लगे किस बात को लेकर जगडने लगे तो यहाँ पर यह जगडने लगे कि भाई हमारा इलाका कहां तक है तो यह लोग थे Ottoman Empire के कंट्रोल में तो Ottoman Empire के आने से पहले अलग-अलग राज अपना अलग-अलग दावा करने लगे कोई बोलता था कि मेरा यहां तक boundary है दूसरा के बोलता था नहीं तुम्हारा यहां तक है इसको लेकर जगड़ा होने लगा सभी जो आपस में Balkan Countries थे उनके बीच में बहुत जगड़ा होने लगा अब यहां पर यही मेन कारण था इस इलाके में बहुत ज़्यादा जगड़ा होने का कि boundary clear defined नहीं था कि किस country का कहा तक है सभी लोगों के बीच में आपना nationalist sentiment को लेकर दूसरे से जगड़ा के लिए हमेसा तयार रहते थे ठीक है अब यहाँ पर कहता है कि hence the rebellious nationalists in the Balkans thought of their struggle as attempt to win back their long lost independence अब यहाँ पर यही चीज कहता है कि जो यहाँ पर जगड़ा था यह सारी चीजे थी वो एक प्रकार से पुराने history के आधार पर यह लोग सही कह रहे थे कि भाई देखो हम लोग जो हैं पहले बहुत आजाद हुआ करते थे पहले बहुत successful थे लेकिन यह auto man वाले आए इन्हों ने हम पर हम कबजा कर लिया हमको गुलाम बना लिया अब हम आजाद हो गए हैं तो हम अपना पूरा territory अपने control मिलेंगे इस प्रकार की बाते होती थी अब यहाँ पर देखिए जैसे जैसे आपको अलग अलग जो slavic nationalistic थे अब slavic कहां से आया तो जो बालकन में रहने वाले जो लोग होते हैं उनको slav कहा जाता है ठीक है उनको खुद को slav कहते हैं ठीक है तो यहाँ पर यह जैसे जैसे यह जो अलग अलग slavic nationalistic थे मतलब जो अलग अलग countries थे इनके लोग अपना identity और independence define कर रहे थे तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा conflict बढ़ने लगा conflict क्यों बढ़ने लगा? क्योंकि सभी देश अपना छेतर बढ़ाना चाहते थे कि भाई मेरा यहाँ तक boundary है बढ़ा कर यहाँ तक कबजा कर ले बगल वाले का इलाका भी कबजा कर लो ऐसा सभी देश चाहते थे ठीक है? जो बालकन स्टेट थे बालकन राज थे अलग लग वो बहुत ज़्यादा अपने अगल बगल के देशों से जेलस थे, जलन थे उनमें और दूसरे के इलाके को कबजा करके अपना छेतर बढ़ाना चाहते थे और इसके साथ ही यहाँ पर जो सभी राजित थे उनके बीच में जगडा बहुत चल रहा था इसी सारे मुद्दे को लेकर जलन था दूसरे साथ ही clear defined boundary नहीं था, सभी nationalist फिलिंग से भरे हुए थे, सब अपने देश का छेतरफल बढ़ाना चाहते थे इसी बीच में यहाँ पर problem बढ़ जाता है, यहाँ पर आपको European major powers की entry हो जाती है, यहाँ पर Germany भी आ जाता है, Britain भी आ जाता है France भी आ जाता है, Russia भी आ जाता है, सभी आ जाते हैं, क्यों आ जाते हैं वाई, क्योंगे यहाँ पर सभी देशों को लगता था कि दूसरा वाला जाके अपना इलाका कंट्रोल कर लेगा, मतलब Germany भाने को लग रहा था कि Britain जाके पूरे इलाके को कंट्रोल करने लगेगा Britain को लग रहा था कि France कंट्रोल करने लगेगा, France को लग रहा था कि Russia कंट्रोल करने लगेगा, इसलिए धीरे धीरे सभी जो major powers थे Europe के, वो सारे यहाँ पर पहुंच जाते हैं, और यहाँ पर एक प्रकार से बहुत बड़ा rivalry सुरू हो जाता है यानि यहाँ पर बालगन के छोटे छोटे देशों का जगड़ा, अब पूरे Europe का जगड़ा बन गया था, बालकन में तो जगड़ा चल ही रहा था, France भी सामिल हो गया, Germany भी हो गया, Britain भी हो गया, Russia भी हो गया, सभी यहाँ पर शामिल हो गया, और इसी के दौरान यहाँ पर कहता है कि during this period there was intense rivalry among the European powers over trade and colonies as well as naval and military might इसी के साथ साथ बालकन में तो इनके बीच में जगड़ा था ही, साथ में जितने भी European बड़े powers थे उनके बीच में भी अपना जगड़ा चलता था कि Europe में किसका पावर जादा रहेगा पूरी दुनिया में किसका पावर जादा रहेगा किसका कबजा रहेगा उसको लेकर जगड़ा चलता था These rivalries were very evident in the way the Balkan problem unfolded यहाँ पर कहता है कि यह जो rivalries थी बड़े powers की बीच में वो एक प्रकार से साफ दिखती है कि किस प्रकार से Balkan region में घटनाए हुई Each power Russia, Germany, England, Austro-Hungary was keen on countering the hold of other powers over the Balkans and extending its own control over the area This led to series of wars in the region and finally the World War First World War यहाँ पर हर देश चाहता था कि भाई दूसरे देश का control यहाँ पर कम किया जाए हमारा control बढ़े और हमारा control बढ़े तो उसके लिए दूसरे देश को जो नुकसान पहुचाना है पहुचादो युद्ध लड़ना है लड़ो जो करना है करो लेकिन हमारा control बढ़ाओ उसका control घटाओ यह चीज़ लोग चाहते थे और उसी चीज़ की वज़ा से काफी सारे युद्ध हुए बहुत युद्ध हुए और अंत में जाकर प्रथम विश्व युद्ध हुआ फर्स्ट वर्ल्ड वार इसी रीजन से हुआ बालकन रीजन की वज़ा से हुआ अब आगे यहाँ पर कहता है कि नेशनलिजम अलाइंड विध इंपिरियालिजम लेड यूरोप टू डिजास्टर इन 1914 1914 में क्या हुआ था फर्स्ट वर्ल्ड वार इस्टार्ट हुआ था नेशनलिजम की भावना इंपिरियालिजम के साथ मिलकर पूरा क्या हो गया यूरोप को बरवादी की तरफ ले गया फर्स्ट वर्ल्ड वार के रूप में नेशनलिजम की वज़ए से क्या नुक्सान हुआ ये तो आप समझ गया इंपिरियालिजम का क्या मतलब होता है इंपिरियालिजम का मतलब की भाई एक प्रकार से समराज जिवाद की भाई देखो हम इंगलेंड हैं इंगलेंड होकर हम दुनिया के बहुत सारे इलाकों के उपर कबज़ा करके रखे हुएं जैसे की ये नक्शह आप देख रहे हैं ये नक्शह ब्रिटें का है मतलब की ब्रिटें के लोगों ने बनाया है ब्रिटें के समराज को दिखाने के लिए England के समराज को दिखाने के लिए कि यह देखे यह छोटा सा Britain यहाँ पर Canada भी control करता है इस इलाके को भी control करता है इंडिया को भी control करता है Australia को भी, Africa को भी सभी इलागों को control करता है तो यह Britain का नक्षा है कि Britain का समराज देखो कितना फैला हुआ है अब यहाँ पर आगे वढ़ें तो आगे यहाँ पर क्या कहता है अब यहाँ आगे कहता है कि इसी के साथ इसी दौरान में क्या होता है कि जितने भी देश जहां पर European powers ने गुलाम बनाया था जिन देशों को वहाँ पर इन European powers का विरोध होना शुरू होता है अब यहाँ पर यही चीज़ कहता है कि देखे जितने भी देश गुलाम बनाये गए थे वहाँ पर आटी इंपरियल मुवेंट चल रहा था यह सारे जो आटी इंपरियल मुवेंट थे यह नेशनलिस्ट थे मतलब देश प्रेम के साथ बने थे या फिर शुरू हुए थे और यह सारे जो एंटी इंपरियल मुवेंट थे यह सारे जो मुवेंट थे यह नेशन इस्टेट बनाने के लिए थे और यहाँ पर आपको कलेक्टिव आइडिनिटी थी यह सारी चीज़े थी आगे कहता है कि जो नेशनलिजम की भावना थी यूरोप में उसको कहीं भी दुनिया में कौपी नहीं किया गया उससे लोगों ने सीखा भारत में भी पढ़ा दूसरे जग उपर भी पढ़ा लेकिन हर देश में जो नेशनलिजम था ना वो अपने तरीके से आया यूरोप का कॉपी कहीं पर नहीं किया गया था 4 people everywhere developed their own specific variety of nationalism but the idea that society should be organized into nation state came to be accepted as natural and universal यानि कि society में नेशन इस्टेट होना चाहिए दुनिया में सारे नेसन इस्टेट होने चाहिए यह आइडिया को हर जगा accept किया गया, स्विकार किया गया और ये एक प्रकार से आज आप देख सकते हैं कि दुनिया के ज़्यादा तर्दिस क्या है नेशन इस्टेट के रूप में तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये चैप्टर हमारा समाप्त होता है, चैप्टर के कोशिंस के साथ अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई